हेलो एंड वेलकम. आज है हमारा लेक्चर नंबर सिक्स और आज हम एक ही वीडियो में ASSOCIATION के टॉपिक को ख़त्म करेंगे। आज हम आपको पढ़ाएँगे ASSOCIATION का meaning, definition, features, characteristics, ASSOCIATION के एग्जाम्पल्स, टाइप्स, कुछ बुक्स और भी बहुत सारी चीज़ें, और उन सब के बेसिस पे कराएँगे आपको ASSOCIATION का टॉप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। एक ही वीडियो में हम सारी चीज़ें आज कवर करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूँ कि SUPERVISOR या कोई भी बैच अगर आप चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में <clears throat> आपको इन बैचेस का लिंक मिलेगा। लिंक के जरिए जाइए और ज्वाइन कीजिए, या अगर ज्वाइन नहीं करना आता तो दिए गए WhatsApp पे लिखिए अपने बैच का नाम, तो 24 आवर्स के अंदर अंदर आपको ज्वाइन करा दिया जाएगा। ठीक है, <clears throat> अब आपको बता दूँ, यह है आपके सामने ASSOCIATION और ASSOCIATION का मीनिंग, फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स एक ही शॉट में है और इसके बेसिस पे फिर आपके सामने है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। एक बात आपको मैं बता दूँ कि आज मैंने थोड़ा सा अलग अंदाज से वीडियो बनाया, बताना कि आपको ये अंदाज पसंद आया कि नहीं। आज मैंने क्या किया, आज मैंने <clears throat> ASSOCIATION के अंदर को अंदर भी टॉपिक्स को डिवाइड किया और उन्हीं टॉपिक्स के ऊपर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस लाए। जैसे कि अभी मैंने आपको एक पेज दिखाया, उस पेज के बेसिस पे आपके सामने ये जो क्वेश्चंस है, ये सारे क्वेश्चंस उसी पेज के बेसिस पे है। <clears throat> और उसके बाद ये सामने है आपका दूसरा पेज जो कि है डेफिनेशंस पे, एग्जाम्पल्स पे, टाइप्स पे, कुछ बुक्स हैं और भी कुछ चीज़ें हैं साथ-साथ, वो बताऊंगा। और इस पेज के बेसिस पे भी क्वेश्चंस है। <clears throat> तो हम पहले पेज के बेसिस पे पहले क्वेश्चंस करेंगे, फिर यो, फिर ये जो दूसरा सब टॉपिक है इसके बेसिस पे भी आप देख सकते हैं बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो बताना ये वाला अंदाज ठीक लगा क्या, <clears throat> जिसमें हम टॉपिक के अंदर भी सब टॉपिक्स के बेसिस पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस अलग-अलग करा के आपको कराएँगे ताकि आपको इजी थोड़ा सा लगे। बताना कौन सा अंदाज आपको पसंद आया। अब हम इस वीडियो में आपको पढ़ाएँगे ASSOCIATION। देखिए, मैंने सोसाइटी पढ़ाया, कम्युनिटी पढ़ाया और आज ASSOCIATION पढ़ाऊंगा, और कल आपको एक वीडियो आएगा जिसमें मैं आपको सोसाइटी, कम्युनिटी और ASSOCIATION के बारे में एक ही वीडियो में तीनों के बारे में डिफरेंसेस कराऊंगा ताकि 100% क्लियरिटी आपके दिमाग में आए। आज का वीडियो है ASSOCIATION का, तो सुन लीजिए इस वीडियो को एंड तक देखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए, सबसे पहले आपको बताऊं, ASSOCIATION एक लेटिन टर्म से निकला है जिसका नाम है एसोसियर। एसोसियर का मतलब क्या होता है? टू यूनाइट। तो नाम से आपको क्या पता चला कि ASSOCIATION में यूनाइट होना है, जमा होना है। आपको बताऊं मैं, ASSOCIATION में यूनाइट होना पड़ता है। जैसे आप लोग और मैं सब यूनाइट हुए, आप और मैं जितने भी ये वीडियो देख रहे हैं, हम सब फॉर एग्जांपल यूनाइट हुए। यूनाइट होने के बाद हम एक पॉलिटिकल पार्टी बनाएँगे।
JKCS, JK civil service political party. तो ये पॉलिटिकल पार्टी जो हमने बनाई ये एक ASSOCIATION है, हम सब लोग यूनाइट होके बनाया, बनाते हैं ASSOCIATION। तो नाम से हमें पता चलता है कि यूनाइट होते हैं लोग, लेकिन यूनाइट होने के बाद भी बहुत सारे और फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो आपको याद रखने हैं। लेकिन मकसद की बात क्या है, ASSOCIATION लेटिन टर्म से निकला है एसोसिएट, जिसका मतलब टू यूनाइट होता है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी, पॉलिटिकल पार्टी एक ASSOCIATION है। या, या आप और हम मिलके बनाएँगे ट्रेड यूनियन। ट्रेड यूनियन आप और हम मिलेंगे, हमने अभी क्या बनाई, पॉलिटिकल पार्टी, JKCS पॉलिटिकल पार्टी। आप सब लोग और मैं यूनाइट होंगे, हम बनाएँगे JKCS trade union. Trade union क्या करता है, ट्रेड यूनियन जो लेबरर्स हैं, वर्कर्स हैं, उनके बेनिफिट्स की बात करता रहता है ट्रेड यूनियन। और पॉलिटिकल पार्टी क्या करता है, उनका मकसद होता है कि इलेक्शन जीत के गवर्नमेंट बनाना, ठीक है ना। ओके, तो जो भी हम मिलेंगे, ट्रेड यूनियन बनाए या पॉलिटिकल बनाए, लेकिन पॉलिटिकल पार्टी बनाए, लेकिन हमारा मकसद एक होगा। तो वही अब हम आगे देखेंगे और हम मिलके बनाते हैं। मतलब ASSOCIATION आर्टिफिशियल है, मैन मेड है, एस्टेब्लिशमेंट है, हम खुद बनाते हैं ना, मिलके हम बनाएँगे ट्रेड यूनियन, वो एक ASSOCIATION है। मिलके हम बनाएँगे पॉलिटिकल पार्टी, वो एक ASSOCIATION है। मिलके हम बनाएँगे फुटबॉल क्लब, मिलके हम बनाएँगे टीचर्स ASSOCIATION, मिलके हम बनाएँगे म्यूजिक क्लब, ठीक है ना। ये जो फुटबॉल क्लब है, क्रिकेट क्लब है, ये जो क्लब्स हैं, आ, ये भी तो एक ASSOCIATION है, हम मिलके बनाते हैं। तो जब हम इसको बनाते हैं तो ASSOCIATION बनाई जाती है। सोसाइटी कम्युनिटी की तरह वो स्पॉन्टेनियस नहीं होती कि खुद ब खुद बन जाए, नहीं, ASSOCIATION को बनाया जाता है, यूनाइट करके हम इसको बनाते हैं। प्लानेड है ये, डेलिबरेटली फॉर्मेड है ये, मैनमेड है ये, आर्टिफिशियल है ये। ये चीजें आपको इस वीडियो में क्लियर हो जाएँगी, टेंशन ना लो। फिलहाल मैं इतना ही चाहता हूँ कि आपके दिमाग में जनाब एक ही बात बैठे, वो ये है, ASSOCIATION एक लेटिन टर्म से निकला है एसोसिएट, जिसका मतलब है टू यूनाइट। ओके, इतना ही मैं चाहता हूँ आपको अभी तक समझ आ जाए। अब सुनिए आगे, ASSOCIATION के बारे में सुनिए आगे। ये ग्रुप ऑफ पीपल है। सर, ग्रुप ऑफ पीपल आपने कम्युनिटी में भी बोला, ग्रुप ऑफ पीपल आपने सोसाइटी में भी बोला। हाँ, ये बात सही है, ना ही ASSOCIATION, ना ही कम्युनिटी, ना ही सोसाइटी बन सकती है पीपलों के बगैर। ग्रुप ऑफ पीपल होना तीनों के लिए जरूरी है जनाब। अब आगे सुनिए क्या डिफरेंस है ASSOCIATION और बाकी कम्युनिटी सोसाइटी में। सुनिए डिफरेंस आप, आपको क्लियर हो जाएगी। ASSOCIATION सबसे छोटा है, नैरोवेस्ट है, स्मॉलेस्ट है, नैरोवेस्ट है, नैरोवेस्ट कंसेप्ट देन कम्युनिटी और सोसाइटी। ASSOCIATION एक पार्ट है, हिस्सा है कम्युनिटी का या सोसाइटी का। अब यहाँ पे देख लीजिए, क्लियर हो जाएगा। सोसाइटी तो एक बहुत बड़ा यूनिट है, सोसाइटी के अंदर कम्युनिटी होता है। जैसे मैंने आपको बोला सोसाइटी के अंदर बहुत सारी कम्युनिटीज होती हैं और उन कम्युनिटीज के अंदर भी बहुत सारे एसोसिएशंस होते हैं। तो ASSOCIATION कम्युनिटी के अंदर होता है। जैसे सोसाइटी से छोटा है कम्युनिटी और कम्युनिटी से छोटा यूनिट है ASSOCIATION। तो आपने क्या याद रखा, ASSOCIATION पार्ट है सोसाइटी या कम्युनिटी का। एक कम्युनिटी के अंदर या सोसाइटी के अंदर बहुत सारे ASSOCIATION हो सकते हैं, तो बहुत सारे ASSOCIATION होते हैं एक सोसाइटी या कम्युनिटी के अंदर। तो ASSOCIATION सबसे छोटा है कम्युनिटी से भी और सोसाइटी से भी, ठीक है। अच्छा, ASSOCIATION क्योंकि बहुत छोटा है, इनका एक अपना ऑफिस भी होता है, ये कॉरपोरेशन की तरह होता है, तो ये बहुत ज्यादा छोटा है ना, बहुत ज्यादा छोटा, इनकी एक अपनी बिल्डिंग भी होती है, मान सकते हैं आप। तो याद रखना ASSOCIATION कंक्रीट कंसेप्ट है, ये छोटा है तो ये आपको दिखता है, ये सोसाइटी की तरह एब्स्ट्रैक्ट नहीं है कि जो ना ही दिखे। सोसाइटी बहुत बड़ा यूनिट है, लेकिन ASSOCIATION भी कम्युनिटी की तरह, कम्युनिटी जिस तरह कंक्रीट है, ASSOCIATION भी कंक्रीट है। कंक्रीट का मतलब आप ASSOCIATION को देख सकते हैं, अरे ASSOCIATION की तो अपनी बिल्डिंग होती है, ऑफिस होता है, ASSOCIATION को आप देख सकते हैं आराम से। ओके ठीक है, तो कहने का मतलब यह है चूंकि ये छोटा है तो दिखता है, ये कंक्रीट है, सामने होती है। ASSOCIATION की कोई भी बिल्डिंग, पॉलिटिकल पार्टी की बिल्डिंग या ट्रेड यूनियन की बिल्डिंग आपको दिखेगी सामने और उनके लोग भी सामने दिखेंगे, ठीक है, ओके डन, इतना क्लियर है। ASSOCIATION छोटा है तो इसलिए ये कंक्रीट है, आप उसको देख सकते हैं, टच कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं सामने। अब सुनिए, अब सुनिए, अब आपके दिमाग में एक बात मैं भरना चाहता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि हम सब लोग मिले पॉलिटिकल पार्टी बनाने के लिए, हम सब लोग मिले ट्रेड यूनियन बनाने के लिए, टीचर्स ASSOCIATION बनाने के लिए, फुटबॉल ASSOCIATION बनाने के लिए, हम सब लोग मिले, लेकिन हमारा मकसद कॉमन है। कोई मुझे बोलेगा कि मुझे मूवीज बनानी है, दूसरा बोलेगा पॉलिटिकल पार्टी, तीसरा बने-, बोलेगा फुटबॉल क्लब, चौथा बोलेगा, अ, क्रिकेट क्लब, पांचवा बोलेगा पॉलिटिकल पार्टी। तो हमारे अलग-अलग इंटरेस्ट है, हम नहीं मिल सकते, फिर ASSOCIATION नहीं बना सकते। ASSOCIATION के लिए यह बात जरूरी है, याद रखो प्लीज, इस बात को याद रखो, मत भूलो इस बात को। ASSOCIATION में एक जैसे कॉमन गोल्स होने चाहिए या शेयर्ड गोल्स होने चाहिए। शेयर्ड मकसद, कॉमन मकसद, सबके एक जैसे गोल होने चाहिए। तो ASSOCIATION में याद रखना कि लोग मिलके यूनाइट होके बनाते हैं ASSOCIATION, और उन लोगों के कॉमन गोल्स होने चाहिए। और कॉमन गोल्स बोलो, कॉमन एंड्स बोलो, कॉमन एम्स बोलो, कॉमन ऑब्जेक्टिव्स बोलो, कॉमन नीड्स बोलो, कॉमन इंटरेस्ट्स बोलो, कॉमन पर्पसेस बोलो। और ये अलग-अलग बुक्स अलग-अलग चीज़ें लिखती हैं तो आप अक्सर घूम जाते हैं, लेकिन हाँ, आफाक सर का लेक्चर देख लो, सारी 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 टेंशन एक ही शॉट में फू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक ही मकसद है, कॉमन गोल। अलग-अलग बुक आपको कंफ्यूज कर, कर रही है। आप इतना ही याद रखो कि सबके जो मिलेंगे और सबके एक जैसे गोल होंगे, एक जैसे एंड होंगे, एक जैसा मकसद होगा, ऑब्जेक्टिव होगा, नीड होगा, इंटरेस्ट होगा, पर्पस होगा, सबका कॉमन या शेयर्ड कह सकते हो, कॉमन या शेयर्ड इंटरेस्ट। ओके, अच्छा, तब जाके ASSOCIATION बनता है। अब सुनो, ASSOCIATION का एक अपना नाम भी होता है। ASSOCIATION जैसे JKCS political party, JKCS trade union, ASSOCIATION का एक नाम भी होता है, जैसे मैंने एग्जांपल बना के जेके, JKCS आपको दिया। इसी तरह याद रखना, ASSOCIATION की लिमिटेड या स्पेसिफिक पर्पस होते हैं।
अब इस बात को समझो, बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब आप ASSOCIATION बनाते हैं, कोई भी ASSOCIATION हमने बनाया तो हमारे लिमिटेड या स्पेसिफिक पर्पस है। हम ट्रेड यूनियन बनाएंगे तो हम लेबरर्स और वर्कर्स की बात करेंगे, हम बाकी football players, music players, football club, वो उनके बारे में बात नहीं करेंगे। तो हमारा ASSOCIATION बनने का मकसद जो होता है ना, वो लिमिटेड होता है, वो स्पेसिफिक होता है, वो जनरल नहीं होता। कम्युनिटी में क्या होता है? कम्युनिटी सोसाइटी में जनरल होता है, जनरल चीजें होती हैं। कम्युनिटी में आप क्या करते हो? आप चाहते हो पूरी इकोनॉमी, पूरी पॉलिटी, पूरी सोसाइटी, पूरी एजुकेशन, वो सारी चीजें कम्युनिटी चाहता है कि खुद ही चलाए। कम्युनिटी के सारे मसले होते हैं, कम्युनिटी खुद ही डिसाइड करती। कम्युनिटी बनना भी चाहती है सेल्फ सफिशिएंट, जैसे मैंने आपको बोला था कि ओल्ड कम्युनिटीज ज्यादातर सेल्फ सफिशिएंट थी। तो कहने का मतलब क्या है, ASSOCIATION ऐसा नहीं कि हर एक मसला हल करे ना, ASSOCIATION जिसके लिए बनाई है उसी पर्पस पे ऊपर काम करेगी। पॉलिटिकल पार्टी बनाई है तो उनका मकसद क्या होगा? गवर्नमेंट में आना। पॉलिटिकल पार्टी का मकसद क्या होगा? इलेक्शन जीतना। पॉलिटिकल पार्टी का पर्पस क्या है? लिमिटेड, स्पेसिफिक, क्या? इलेक्शन जीत के गवर्नमेंट बनाना, यही तो है पॉलिटिकल पार्टी का मकसद, ठीक है ना। लेबरर्स ट्रेड यूनियन का मकसद क्या है? लेबरर्स और वर्कर्स की ही बेनिफिट्स की बात करना। ऐसे नहीं कि ट्रेड यूनियन बात करना, बात करने लगेगा, कोई भी बात करने लगेगा, कुछ भी बात हो, कोई भी मसला हो, फुटबॉल में ASSOCIATION, टीचर्स ASSOCIATION में कोई प्रॉब्लम हो, या ट्रेड यूनियन बात करने लगे मूवीज के फिल्म रिलीज करनी है, सेंसर करना है, नहीं करना है, उधर क्या हुआ इधर क्या हुआ, नहीं, सिर्फ ट्रेड, ट्रेड यूनियन क्या करेगा? लेबरर्स वर्कर्स की ही बेनिफिट्स के लिए बात करेगा। तो याद रखना, ASSOCIATION जो भी है उनके लिमिटेड स्पेसिफिक पर्पस होते हैं। हमने फुटबॉल ASSOCIATION बनाएगी तो फुटबॉल के बारे में ही बात होगी, म्यूजिक के बारे में, क्रिकेट के बारे में, डांस के बारे में, पॉलिटिकल पॉलिटिक्स के बारे में नहीं होगी बात, ठीक है, ओके। अब सुनो, जब भी ASSOCIATION बनती है, हम सब ने मिलके पॉलिटिकल पार्टी बनाई ना, JKCS पॉलिटिकल पार्टी हमने ASSOCIATION बनाई। अब याद रखो, याद रखो, याद रखो और याद रखिए इस बात को, बड़ा इंपॉर्टेंट है। कोई भी इंसान के पास अपना फ्री विल है कि वो आए और जुड़े पॉलिटिकल पार्टी में, या आप लोग जो पॉलिटिकल पार्टी के ऑलरेडी हिस्सा हो, आप भी इस पॉलिटिकल पार्टी से एग्जिट हो सकते हैं, आपकी अपनी मर्जी है। तो वॉलंटरी मेंबरशिप है, कोई इंसान मेंबर बनना चाहता है तो वो वॉलंटरी है, इनवॉलंटरी नहीं है। आपकी विल के, आपकी विल की ही बात, आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं, आप विड्रा करना चाहते हैं विड्रा कर सकते हैं, जो आपका विल है वही करिए। तो कहने का मतलब यह है ASSOCIATION वॉलंटरी मेंबरशिप होती है, लेकिन कम्युनिटी और सोसाइटी में वॉलंटरी मेंबरशिप नहीं होती, इनवॉलंटरी। आप खुद ब खुद सोसाइटी का हिस्सा बनते हैं, इनवॉलंटरी। आप खुद ब खुद कोई कम्युनिटी का हिस्सा बनते हैं, इनवॉलंटरी। मुस्लिम कम्युनिटी का हिस्सा आप इनवॉलंटरी बने, ट्राइबल कम्युनिटी का हिस्सा आप खुद ही ट्राइबल कम्युनिटी एसटी, एसटी में आ गए। तो कहने का मतलब यह है यहां पे ASSOCIATION में वॉलंटरी मेंबरशिप है, आप विड्रा कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना, ओके। वो बात अलग है, कुछ रूल्स होते हैं, वो हम आगे टेंशन ना लो आप, ठीक है। अब इसके कुछ रूल्स भी हैं, सुनो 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 सुनो, बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। आप जब कोई भी ASSOCIATION बनती है तो वो सब लोग यूनाइट होके उसको बनाते हैं। तो ASSOCIATION क्या है? आर्टिफिशियल है। आर्टिफिशियल मतलब वो हम बनाते हैं, हम बनाते हैं, मैन मेड है ये। देखो यहां पे ऐसे के लिए ऐसे, ये मैन मेड है, ASSOCIATION मैन मेड है। ASSOCIATION एस्टैब्लिश हम लोग करते हैं, मैन मेड एस्टैब्लिशमेंट है ये, तो हम लोग इसको एस्टैब्लिश करते हैं, ये आर्टिफिशियल नेचर का है, ठीक है ना। तो मैन मेड है, ये आर्टिफिशियल है क्योंकि हम ही इसको बनाते हैं। लेकिन सोसाइटी कम्युनिटी क्या है? वो हम नहीं बनाते, वो खुद ब खुद ही बनती है, वो स्पॉन्टेनियस है। स्पॉन्टेनियस का मतलब होता है जो खुद ब खुद बन जाए, जो प्लानेड नहीं हो। लेकिन हम क्या, ASSOCIATION क्या है? ये आर्टिफिशियल है, हम प्लानेड है, ये, ये प्लानेड है, ये डिलिबरेटली फॉर्मेड है। लेकिन कम्युनिटी और सोसाइटी स्पॉन्टेनियस था, वो डिलिबरेटली फॉर्मेड नहीं था, वो प्लानेड नहीं था, वो आर्टिफिशियल नहीं था, वो मैन मेड नहीं था, ठीक है, ओके। वो खुद ही बन जाती है, धीरे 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 खुद ही बन बन जाती है। अब ASSOCIATION याद रखना, यही तो है जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यही है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट। ASSOCIATION ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप है। अब आप लोग बोलोगे सर हम सब लोग जमा हो गए एक जगह पे तो हम ASSOCIATION है। नहीं, आप लोग तो क्राउड भी हो सकते हो और क्राउड ASSOCIATION नहीं होता। आप लोग ये तो मॉब भी, मॉब भी मिलेंगे किसी जगह, यूनाइट होंगे तो वो ASSOCIATION नहीं है, मॉब ASSOCIATION नहीं है, क्राउड ASSOCIATION नहीं है। किसी जगह पे यूनाइट हो गए लोग ऐसे ही मस्ती करने के लिए तो वो ASSOCIATION नहीं है। किसी जगह पे लोग हो गए किसी भी तरह ऐसे ही, ऐसी कोई ओकेजनली किसी जगह, किसी जगह पे मिल, मिल गए फेस्टिवल वेस्टिवल पे, तो वो ASSOCIATION नहीं है। याद रखना, जब आप लोग मिलेंगे तो आपका कॉमन गोल होगा। सुनो सुनो सुनो, उसके बाद आपके कुछ, आ, कुछ खास खास पर्पस होंगे। ऐसे नहीं कि जनरल पर्पस पूरी दुनिया के मसले हल करने लोगे ना, खास पर्पस होंगे। और सुनो, आप ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप होंगे। ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप का मतलब क्या है कि आप पूरी तरह से ऑर्गेनाइज्ड होंगे, आपके उधर लीडर भी होगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्ट। आप देखो ASSOCIATION जो है वो क्राउड ASSOCIATION नहीं है, मॉब ASSOCIATION नहीं है। आप ASSOCIATION तब होता है जब ऑर्गेनाइज्ड हो। ऑर्गेनाइज्ड का मतलब कि लीडर हो, लीडर के साथ साथ उस, उस ASSOCIATION का एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी होता है। ASSOCIATION की छोटी छोटी कुछ कम्युनिटीज भी, कमिटीज भी होती, committees, committees, C O M M I T T E S, committees, ठीक है, कमिटी, कमिटी होता है ना, कमिटी, कम्युनिटी नहीं, कम्युनिटी नहीं बोल रहा हूं, कमिटी बोल रहा हूं, कमिटी। तो ASSOCIATION के कमिटीज भी होते हैं, ASSOCIATION के रूल्स भी होते हैं, ASSOCIATION का ऑफिस भी होता है, ASSOCIATION का लीडर जो होता है ना उसको इलेक्ट करते हैं ASSOCIATION के मेंबर्स ही फॉर ए स्पेसिफाइड टाइम। नहीं तो लीडर के, लीडर खुद ब खुद मालिक बन जाएगा। लीडर बोलेगा ASSOCIATION को छोड़ो, ये तो मैं खुद ही हूं, मैं सब कुछ चलाऊंगा। नहीं, ASSOCIATION में शेयर्ड इंटरेस्ट होने चाहिए, ASSOCIATION में सब लोगों के इंटरेस्ट होने चाहिए, ASSOCIATION सब लोगों की कॉपरेशन से, उसमें कलेक्टिव एक्शन होता है, कॉपरेशन, कोऑपरेटिव स्पिरिट होता है। अभी बताऊंगा, टेंशन ना लो। तो याद रखना ASSOCIATION जो है, ASSOCIATION का लीडर जो है ना वो इलेक्ट करते हैं ASSOCIATION के मेंबर्स ही फॉर ए स्पेसिफाइड टाइम, कुछ टाइम के लिए, 2 साल, 3 साल, 4 साल, अलग अलग ASSOCIATION का अलग अलग होता है अपने रूल्स, अलग अलग ASSOCIATION के अलग अलग अपने रूल्स होते हैं, ठीक है, ओके।
तो वो जो रूल्स हैं आप सुने, उसी की बात करेंगे। ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप है ना, ऑर्गेनाइज्ड, जिसमें रूल्स भी हो, रेगुलेशंस भी हो, ठीक है ना, बहुत सारी जगह उसमें रूल्स भी हो, गाइडलाइंस भी हो, बाईलाज भी हो, कॉन्स्टिट्यूशन भी हो, कोड ऑफ कंडक्ट। जैसे फॉर एग्जांपल आप और मैं हम की पॉलिटिकल पार्टी बनाएंगे ना, तो आप लोग बोलेंगे आफाक सर JKCS की जो पॉलिटिकल पार्टी है इसका कॉन्स्टिट्यूशन हमें सेंड करो। कॉन्स्टिट्यूशन मतलब इसका आईन हमें सेंड करो इस पॉलिटिकल पार्टी का, कि पॉलिटिकल पार्टी में लिखा क्या है। हम विकास करेंगे, हम एजुकेशन बढ़ाएंगे, हम करप्शन को रोकेंगे, irrespective of caste, creed, religion, वो सारी चीजें जो भी है पॉलिटिकल पार्टी के अंदर वो तो लाओ। पॉलिटिकल पार्टी के कौन से रूल्स है, उनका कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, तो वो, वो सारी चीजें। तो कहने का मतलब शॉर्ट में ये है, ASSOCIATION जो है ना ऑर्गेनाइज्ड होता है, उसमें रूल्स होते हैं, और ये जो रूल्स होते हैं ये प्री डिफाइंड होते हैं, पहले से डिफाइंड होते हैं। ये रूल्स और रेगुलेशंस जो है ना ये पहले से डिफाइंड होते हैं। जब ASSOCIATION बनती है तो पहले रूल्स और रेगुलेशन ही बनते हैं, प्री डिफाइंड मतलब पहले रूल्स एंड रेगुलेशन ही बनते हैं। और वो जो रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं पहले जो बनते हैं ASSOCIATION से पहले, वो या तो रिटन हो सकते हैं या तो अनरिटन। लेकिन दुनिया में जो ASSOCIATION है ज्यादातर उनके रिटन रूल्स है, याद रखना। दुनिया में जो ASSOCIATION है ज्यादातर उनके रिटन रूल्स हैं। और ASSOCIATION जो है कभी आपके बुक में लिखा होगा गाइडलाइंस होते हैं ASSOCIATION में, बाइलाज होते हैं, ASSOCIATION का कॉन्स्टिट्यूशन होता है, ASSOCIATION का कोड ऑफ कंडक्ट होता है। एक ही जैसी बात है फिलहाल इस वीडियो में। हालांकि डिफरेंसेस अगर निकालूंगा तो वो अलग कोई पॉलिटी का वीडियो बन जाएगा, मैं नहीं चाहता पॉलिटी का वीडियो बना, बना दूं, वैसे भी ये पढ़ाया हुआ है कहीं ना कहीं पॉलिटी में मैंने, वो वीडियो देख लो, लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट ही नहीं है, ये नहीं है। ये guideline, bylaws, constitution, code of conduct भी आपने अक्सर सुना होगा। ये जो आईएएस ऑफिसर या कोई भी ऑफिसर बन गया उसके, उसको अपना कोड ऑफ कंडक्ट होता है। पॉलिटिकल पार्टीज के टाइम पे, इलेक्शन के टाइम पे आपने सुना होगा कोड ऑफ कंडक्ट होता है कि क्या करना है पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर और कोर क्या नहीं करना है। सारी चीजें छोड़ दो, एक जैसे सारी बातें हैं। रूल्स याद रखना आपने, रूल्स एंड रेगुलेशंस इतना काफी है। Pre defined rules and regulations होते हैं ASSOCIATION को, और ज्यादातर ASSOCIATION के रूल्स एंड रेगुलेशंस जो रूल्स हैं, लॉज है, वो रिटन होते हैं। क्या होते हैं? रिटन होते हैं। और जो भी ASSOCIATION का मेंबर है, आप और मैं मिलके बनाएंगे ASSOCIATION, लेकिन हम सबको ऐसा नहीं कि जो है लीडर है सिर्फ, अ, उसको छोड़ के बाकी को ना, लीडर भी और मेंबर्स भी, सबको सबको सबको, मेंबर्स जो होते हैं ना ASSOCIATION के, क्योंकि लीडर भी खुद एक मेंबर है, मेंबर्स जो होते हैं ना ASSOCIATION के, हैड टू ओबे रूल्स। तो जो भी ASSOCIATION के अंदर है, कोई भी हो, उनको ASSOCIATION के रूल्स को ओबे, ओबे करना है। और वो रूल्स ज्यादातर लिखे होते हैं उनके एक कॉन्स्टिट्यूशन में, लिखे होते हैं उनके, उनके, उनकी बुक में, ठीक है, ओके। अब यहां तक क्लियर हो गया। अब ASSOCIATION जो है, दुनिया की कोई भी ASSOCIATION जो है वो या तो फॉर्मल है या तो इनफॉर्मल है, लेकिन ज्यादातर ASSOCIATION दुनिया में फॉर्मल है। फॉर्मल का मतलब होता है एक जबरदस्त तरीके से, देखो ना, फॉर्मल और रिटन लिखे हुए हैं कानून और फॉर्मल तरीके से सारी चीजें ASSOCIATION है। इनफॉर्मल ASSOCIATION, अगर मैं <clears throat> फॉर एग्जांपल आपको, <clears throat> आपको बताऊं, इनफॉर्मल ASSOCIATION, जैसे कोई लोकल विलेज लेवल पे कोई क्लब किसी ने बनाया तो वो इनफॉर्मली बनाया, और ज्यादातर इनफॉर्मल जो होते हैं ना एक सेकंड सॉरी, ज्यादातर जो इनफॉर्मल ASSOCIATION होते हैं ना, उनके अनरिटन रूल्स होते हैं। किसी गाँव में, विलेज में, छोटे लेवल पे हमने मिलके एक, एक, एक क्लब बनाया, एक फुटबॉल क्लब बनाया, गोल्फ क्लब बनाया, क्रिकेट क्लब बनाया हमने मिलके। हमने फिर ऐसे ही बातों बातों में ही याद रखा, जबानी, रिटर्न, रिटर्न नहीं, अनरिटन है, जबानी याद रखा, देखो इसके क्या रूल्स होंगे। तो वो जो इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन होती है वो, ठीक है ना। फॉर्मल क्या है? फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स हमेशा रिटर्न होते हैं और ज्यादातर ASSOCIATION फॉर्मल ही है और ज्यादातर ASSOCIATIONS का रूल्स जो है वो रिटर्न ही है। ज्यादातर ASSOCIATION फॉर्मल है, जैसे पॉलिटिकल पार्टी फॉर्मल ASSOCIATION है, ट्रेड यूनियन फॉर्मल ASSOCIATION है, बड़े लेवल का कोई ASSOCIATION football ASSOCIATION formal ASSOCIATION है, बड़े लेवल का कोई टीचर्स ASSOCIATION, बड़े लेवल का कोई क्लब फॉर्मल ASSOCIATION है, ठीक है ना। तो याद रखना फॉर्मल ASSOCIATION जो है उनके रिटर्न रूल्स होते हैं और दुनिया में ज्यादा रिटर्न रूल्स वाले ASSOCIATION है और फॉर्मल वाले ASSOCIATION है। ओके, अब सुनो आगे सुनो आप। ASSOCIATION जो है ना वो नहीं बनता है खुद ही, स्पॉन्टेनियस नहीं है। जैसे सोसाइटी और कम्युनिटी खुद ब खुद बन जाती है, लेकिन ASSOCIATION नहीं है स्पॉन्टेनियस। उस ASSOCIATION प्लानड है, ASSOCIATION को प्लान करके बनाया जाता है। ASSOCIATION डेलिबरेटली फॉर्मड है, ASSOCIATION को बनाया जाता है। ASSOCIATION आर्टिफिशियल नेचर का है, बनाया जाता है। ASSOCIATION मैन मेड है, बनाया जाता है। एस्टैब्लिश्ड है, बनाया जाता है। तो कहने का मतलब यह है ASSOCIATION नहीं है स्पॉन्टेनियस, ASSOCIATION बनाया जाता है जनाब। ओके, जैसे ये सारी बातें कनेक्टेड है, ये सारी बातें यहां से कनेक्टेड है, artificial, plan, deliberately formed, man made, established. Okay, ASSOCIATION नहीं है स्पॉन्टेनियस। अगर आए क्वेश्चन तो आप आंसर कर सकते हैं। उसके बाद ASSOCIATION नहीं होता सेल्फ सफिशिएंट। जिस तरह कम्युनिटी, कम्युनिटी कोशिश करती है कि हम सेल्फ सफिशिएंट बने, खासकर ओल्ड प्रिमिटिव कम्युनिटीज जो थी वो सेल्फ सफिशिएंट थी। पिछले लेक्चर में मैंने बताया हुआ कैसे, वो देख लेना, और किस किस सोशोलॉजिस्ट ने ये बोला था वो भी देख लेना। लेकिन सुनो, ASSOCIATION सेल्फ सफिशिएंट नहीं बनना चाहता कि हम सारी चीजें एक ही चीज, सारी चीजें करें, क्योंकि इनके जनरल इंटरेस्ट्स नहीं होते। जनरल होता है सबके इंटरेस्ट्स, म्यूजिक का इंटरेस्ट, ट्रेड यूनियन का भी इंटरेस्ट, पॉलिटिकल पार्टी भी यही बनाएंगे, टीचिंग भी यही करेंगे, डॉक्टर भी यही बनाएंगे, डॉक्टर्स ASSOCIATION, लॉयर्स ASSOCIATION, सारी चीजें यही करेंगे। नहीं, ASSOCIATION एक स्पेसिफिक या लिमिटेड पर्पज होता है। तो ये सेल्फ सफिशिएंट तो बन ही नहीं सकती, क्योंकि इनके सारे मकसद तो होते नहीं, कुछ खास मकसद होते हैं, लिमिटेड और स्पेसिफिक, ठीक है ना। एक दो तीन चार ऐसे कुछ कुछ खास खास मकसद होते हैं। चलो अब सुनो, ASSOCIATION परमानेंट भी हो सकती है और टेम्पोररी भी हो सकती है। ASSOCIATION परमानेंट भी हो सकते हैं, टेम्पोररी। ASSOCIATION आपने बनाई, हमने कोई ट्रेड यूनियन बनाया या हमने कोई फुटबॉल क्लब बनाया, हमने मकसद रखा कि फुटबॉल क्लब जो है ये वर्ल्ड कप जीतना चाहिए और फिर उसके बाद फुटबॉल क्लब को हम खत्म भी कर सकते हैं। हमने म्यूजिक क्लब बनाया कि हमारे इधर जो भी है म्यूजिक क्लब के अंदर ये, ये सिलेक्ट होने चाहिए किसी, किसी कंपटीशन में, तो हमारा क्लब फॉर एग्जाम्पल खत्म। तो ASSOCIATION जब बनती है ना तो या वो टेंपरेरी भी हो सकती है या परमानेंट भी हो सकती है। कुछ ASSOCIATION है, ऐसे हैं जो टेंपरेरी होती हैं, जिनका मकसद, जिनका ये कॉमन गोल जब अचीव होता है, कॉमन एंड जब अचीव होता है, तो वो तब तक ही चलती है। उनका मकसद ही होता है, देखिए हमारा मकसद है हम एक ASSOCIATION बनाएंगे, चलिए फॉर एग्जाम्पल <clears throat> हम एक ASSOCIATION बनाएंगे कि हम किसी जगह पे फ्लड आया हुआ है या फ्लड आने वाला है, तो फ्लड रिलीफ ASSOCIATION हम बनाएंगे। हम वो फ्लड जब खत्म होगा तो बस हमारी ASSOCIATION भी खत्म होगी। लेकिन याद रखना, याद रखना ASSOCIATION परमानेंट भी होती है कि ASSOCIATION बरकरार रहेगी। हमारा कॉमन गोल एंड तो अचीव हुआ, लेकिन फिर भी ASSOCIATION करती रहेगी काम। तो ये परमानेंट भी हो सकती है, टेम्पोररी भी हो सकती है। आप टेंशन ना लो, अभी मैं आपको बताऊंगा परमानेंट कौन सी है। एग्जांपल जब हम आगे पढ़ेंगे, जब हम टाइप्स पढ़ेंगे, ठीक है ना। ASSOCIATION परमानेंट जैसे स्टेट है परमानेंट, टेम्पोररी जैसे फ्लड रिलीफ जो अभी एग्जाम्पल थी। अब सुनो आगे क्लियर होगा इस बात को। ASSOCIATION जो है, सुन लीजिए, याद रखना इस बात को, ASSOCIATION का एक कलेक्टिव एक्शन होता है। सब आप और हम मिलके पॉलिटिकल पार्टी बनाए ना, अब हमारा कलेक्टिव एक्शन है। क्या? हमारी सरकार आए, हम इलेक्शन जीते, हमारा कलेक्टिव एक्शन है, हमारा कलेक्टिव डिसीजन होता है। हम सब मिलके एक ही बात को रखते हैं। जो पॉलिटिकल पार्टी होते हैं हमेशा वो एक ही बात रखती है, उनकी एक ही डिसीजन है, कलेक्टिव एक्शन है, कोऑपरेटिव स्पिरिट है। हम सबका एक कोऑपरेटिव स्पिरिट है, हम सब कोऑपरेशन करते हैं। एक ही बात याद रखना, हम सब में कभी भी कंफ्लिक्ट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जिस जो भी कंफ्लिक्ट करना चाहेगा वो ASSOCIATION से आउट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ASSOCIATION के अपने रूल्स, रेगुलेशंस, कॉन्स्टिट्यूशन होता है ना। कोई भी इंसान उस पर सबसे पहले यही लिखा होता है, कोई भी इंसान जो पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ जाएगा वो आउट हो गया, खत्म हो गया वो। तो members had to obey the rules. ऊपर से वो रूल्स मेंबर्स को, मेंबर्स को ओबे करने पड़ते हैं, ASSOCIATION के रूल्स मेंबर्स को ओबे करने पड़ते हैं। तो याद रखना, ASSOCIATION में कोऑपरेटिव एक्शन होता है, collective, collective cooperative action decision, cooperative spirit होता है, कलेक्टिव स्पिरिट होता है, एक ही बात है। और कंफ्लिक्ट नहीं होता ASSOCIATION में कभी भी। सोसाइटी में आपने देखा कंफ्लिक्ट भी है और कॉपरेशन भी है। कम्युनिटी में आपने देखा कि कंफ्लिक्ट बहुत ज्यादा काम है, बहुत ज्यादा कॉपरेशन है, लाइकनेस है, आ-, आपस में कम्युनिटी के लोग लाइक करते हैं एक दूसरे को। लेकिन यहां पे तो कंफ्लिक्ट होता ही नहीं, क्योंकि कोई जाना नहीं चाहेगा ASSOCIATION के रूल्स के खिलाफ। लेकिन आ, आ, यहां पे कोई कंफ्लिक्ट नहीं होता, लड़ाई नहीं होती, लेकिन ऐसा नहीं है कि मोहब्बत है एक दूसरे से, नहीं, यहां पे नेचुरल बॉन्ड नहीं है, मोहब्बत नहीं है एक दूसरे से, लाइकनेस नहीं है एक दूसरे से। हो सकता है कि आप हमारे आइडिया से इत्तेफाक ना रखें, हम आपके आइडिया से इत्तेफाक ना रखें, तो हो सकता है हम में लाइकनेस ना हो, हम में नेचुरल बॉन्ड नहीं होता। कम्युनिटी में हमेशा नेचुरल बॉन्ड होता है, हम, हम एक जैसे हैं, we feeling होती है, कम्युनिटी सेंटिमेंट्स होते हैं, एक जैसे लोग हैं, हम, हम, हम बोलते रहते हैं, हम एसटी कम्युनिटी हैं, हम इस कम्युनिटी हैं। तो वो, वो जो we feeling का कंसेप्ट है उधर, नेचुरल बॉन्ड है उधर। लेकिन यहां पे कॉपरेशन है, कलेक्टिव एक्शन है, कॉपरेशन है, लेकिन वो कॉपरेशन याद रखना इसलिए नहीं है कि नेचुरल बॉन्ड है, हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, इसलिए नहीं है, इसलिए है कि हम मजबूर है कि हम रूल्स के खिलाफ नहीं जा सकते, नहीं तो हम ASSOCIATION के मेंबर ही नहीं बनेंगे, हमें तो निकाल दिया जाएगा। और ASSOCIATION में हर एक का सेल्फिश इंटरेस्ट होता है, नेचुरल बॉन्ड नहीं होता, ऊपर से सेल्फिश इंटरेस्ट होता है, हर एक का अपना अपना इंटरेस्ट होता है ASSOCIATION में कि हम कैसे ज्यादा से ज्यादा फायदा निकाल सके, ठीक है ना। सेल्फिश इंटरेस्ट होता है और बाउंड रूल्स होते हैं, वो याद रखना।
ऐसे नहीं है सोचना कि मोहब्बत होता है, नहीं, वो सेल्फिश इंटरेस्ट होता है ASSOCIATION में। अब सुनना, ASSOCIATION एक लीगल बॉडी है। ASSOCIATION एक लीगल बॉडी है मतलब association can sue and be sued. ASSOCIATION एक कॉर्पोरेशन की तरह होते हैं, एक लीगल बॉडी की तरह होती है। हमने एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई तो ये पॉलिटिकल पार्टी या ट्रेड यूनियन जो है ना, अब इस पे लोग केस कर सकते हैं और हम भी, हम भी केस कर सकते हैं, can sue and be sued. तो ASSOCIATION केस कर सकती है और ASSOCIATION पे लोग या बाकी लोग केस कर भी सकते हैं। तो ASSOCIATION जो है उस पे कोई केस कर सकता है और ASSOCIATION जो है वो इस इंसान पे भी केस कर सकती है। और सुनो इंपॉर्टेंट बात, ASSOCIATION के अंदर जो भी मेंबर है ना, जो भी आप और हम मिलके बनाए ना ASSOCIATION, तो JKCS ASSOCIATION, JKCS political party member के अंदर जो मेंबर है उसके ऊपर भी केस कर सकती है। मैं, जो, जो अपने JKCS का कोई एक मेंबर है अगर लगा उसके ऊपर भी केस कर सकती हैं। तो इसीलिए तो इस पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर बड़े रेस्पॉन्सिबल होते हैं, इसीलिए तो ये ओबे करते रहते हैं रूल्स को, इसीलिए तो कॉपरेशन हमेशा होता है, इसीलिए तो कलेक्ट कंफ्लिक्ट होता ही नहीं। तो याद क्या रखा आपने, लीगल बॉडी है, can sue and be sued, case कर, कर भी सकता है कोई ASSOCIATION पे, ASSOCIATION भी किसी भी पे केस कर सकते हैं। इवन के ASSOCIATION जो है वो किसी अपने भी मेंबर के ऊपर केस कर सकती है। तो जो ये ASSOCIATION जो हमने JKCS पॉलिटिकल पार्टी बनाई, ये एक जिंदा बॉडी की तरह है, ये एक जिंदा बॉडी की तरह है। JKCS पार्टी जो हमने बनाई ये एक जिंदा बॉडी की तरह है, इस पे केस हो सकता है, ये किसी पे भी केस कर सकती है और हम पे भी, मुझ पे भी और आप, आप लोगों पे भी ये JKCS जो बॉडी है ये केस कर सकती है। तो अगेंस्ट एक्शन अगेंस्ट मेंबर भी ये ले सकती है, तभी तो मेंबर जाके रेस्पॉन्सिबल मेंबर बनते हैं। ASSOCIATION का कॉर्पोरेशन कैरेक्टर, ये कॉर्पोरेशन की तरह है। कॉर्पोरेशन की तरह है मतलब जैसे कॉर्पोरेशन का अपनी एक प्रॉपर्टी होती है, अपने फंड्स, इसी, इसी तरह ASSOCIATION भी एक कॉर्पोरेशन की तरह है। कॉर्पोरेशन की अपनी एक बिल्डिंग होती है, इनको अपना एक ऑफिस होता है, इनको अपनी प्रॉपर्टी होती है, अपने फंड्स होते हैं इनके पास। और ये फंड्स जो है, प्रॉपर्टी जो है, बिल्डिंग जो है, ऑफिस जो है, वो किसी एक इंडिविजुअल का नहीं है, वो पूरा का पूरा का ASSOCIATION का है, JKCS पॉलिटिकल पार्टी का है। ओके, ठीक है, ऐसा नहीं कह सकते मेरा है या आप लोगों का है, नहीं, सबका है, सबका है, पूरे एक नाम का है, JKCS पॉलिटिकल पार्टी का है, इस नाम का है, JKCS ASSOCIATION का। ASSOCIATION एक स्मॉलर है देन कम्युनिटी, ये मैंने आपको बताया, और एसोसिएट सोसाइटी भी, और ASSOCIATION कम स्टेबल है क्योंकि ASSOCIATION तो टेम्पोरेरी है ना, और इसलिए कम स्टेबल है। लेकिन याद रखना कम्युनिटी परमानेंट है, कम्युनिटी परमानेंट है। इंसान आता है जाता है, कम्युनिटी कभी खत्म नहीं होती, सोसाइटी कभी खत्म नहीं होती, इंसान आए जाए सोसाइटी खत्म नहीं होगी। तो ASSOCIATION जो है ये वाला छोटा है और स्टेबल भी कम है, क्योंकि ये टेम्परेरी भी हो सकता है ना, तो ये स्टेबल कम है। याद रखना सबसे पहले दुनिया में जब आया इंसान तो सोसाइटी तब से बनी। एक कंसेप्ट है कि जब दुनिया में इंसान आया तो सोसाइटी तब से ही बनी, इसीलिए ASSOCIATION जो है वो बनती है आफ्टर सोसाइटी एंड कम्युनिटी, बहुत सारी बुक्स में लिखा है। तो ASSOCIATION बनती है after society and community. Okay, अब यहां पे याद रखना, यहां पे याद रखना इंपॉर्टेंट। ASSOCIATION में एक प्रॉब्लम है कि मान लो हमने जब ASSOCIATION बनाई तो हमने डिसाइड किया हमारे इधर ASSOCIATION में हजार मेंबर बनेंगे, हजार मेंबर इसके टोटल मेंबर होंगे, टोटल मेंबर हजार होंगे। तो मेंबरशिप लिमिटेड होता है। या कोई, या कोई फुटबॉल क्लब बना, उनने बोला कि देखिए हम फुटबॉल के लिए या क्रिकेट के लिए हमें इतने मेंबर चाहिए, हम ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी मेंबर्स ले सकते हैं। उन्होंने डिसाइड किया अपने कॉन्स्टिट्यूशन में, अपने लॉज में, अपने, अपने, अपने रूल्स में। तो याद रखना मेंबरशिप जो है ना वो लिमिटेड होती है। ये एक ASSOCIATION का मसला है कि लिमिटेड मेंबरशिप होती है, ऐसा नहीं कि हर एक इंसान मेंबर बने, उनकी अपनी एक मेंबरशिप का लिमिट होता है, टोटल मेंबरशिप का लिमिट होता है। अब ASSOCIATION की लिमिटेड सिग्निफिकेंस है, इसके तीन रीजंस है। अभी मैंने एक ब-, बोला कि लिमिटेड मेंबर ही इसमें जुड़ सकते हैं, ASSOCIATION के टोटल मेंबरशिप लिमिटेड ही होते हैं, अलग-अलग ASSOCIATION का अलग-अलग है, तो ये एक प्रॉब्लम है, ये एक लिमिटेड सिग्निफिकेंस है। दूसरा, ASSOCIATION कभी भी खत्म हो सकती है, टेम्पोरेरी भी हो सकती है, है ना, कुछ तो टेम्पोरेरी है ना ASSOCIATION, तो ASSOCIATION जो टेम्पोरेरी होगी वो खत्म भी होगी, तो ये भी एक लिमिटेड सिग्निफिकेंस है। और ASSOCIATION के कम ही पर्पसेस होते हैं, जैसे फुटबॉल वाली ASSOCIATION सिर्फ फुटबॉल की बात करेगी, तो ASSOCIATION के कम ही पर्पसेस होते हैं, कम ही इंटरेस्टेड होते हैं, ठीक है ना, लिमिटेड पर्पसेस होते हैं, एक या दो, ज्यादा से ज्यादा तीन, ठीक है ना, इसी तरह एक दो तीन। बहुत सारी बुक्स लिखते हैं कि एक दो पर्पसेस ही होते हैं। तो कहने का मतलब शॉर्ट में यह है कि बहुत सारी बुक्स लिखते हैं सॉरी कि एक ही पर्पस होता है, लेकिन कहने का मतलब शॉर्ट में यह है कि इनके लिमिटेड पर्पसेस होते हैं, बहुत कम पर्पसेस होते हैं, ठीक है। ओके, अब सुनिए, अब सुनिए आगे चलते हैं, अब सुनिए आगे चलते हैं, अब क्वेश्चन करते हैं। अब मैं चाहता हूं आप एक एक क्वेश्चन करो, जल्दी करो। Which of the following is the main characteristics of ASSOCIATION? बताइए ASSOCIATION का क्या है मेन कैरेक्टर? कॉपरेशन होना चाहिए, हाँ ये तो सही है। अरे कॉमन इंटरेस्ट भी होना चाहिए या शेयर्ड इंटरेस्ट, कॉमन इंटरेस्ट होना चाहिए या शेयर्ड, कॉमन मतलब सबका, सबका एक इंटरेस्ट या शेयर्ड इंटरेस्ट। उसके बाद ये भी सही है, ये भी सही है। ऑर्गेनाइज्ड होना चाहिए तो इंपॉर्टेंट है, तो ऑल ऑफ द आंसर आएगा। उसके बाद आगे चलते हैं, which of the following is deliberately established. हाँ खुद ब खुद आप किसको बना सकते हो? डेलिबरेटली, मैन मेड, बताइए ASSOCIATION है man made, artificial, deliberately planned, बाकी वो तो स्पॉन्टेनियस है, सोसाइटी और कम्युनिटी तो स्पॉन्टेनियस है। Who among, which among the following is smallest और नैरोएस्ट? अरे सबसे छोटा तो ASSOCIATION ही है, उससे बड़ा कम्युनिटी और उससे भी बड़ा सोसाइटी। एक सोसाइटी के अंदर बहुत सारी कम्युनिटी होते हैं और एक कम्युनिटी के अंदर बहुत सारे ASSOCIATION हो सकते हैं। उसके बाद आगे चलिए, which of the following is not related to ASSOCIATION? कौन सा ASSOCIATION के रिलेटेड नहीं है? वॉलंटरी मेंबरशिप नहीं, वॉलंटरी मेंबरशिप तो है, खुद ही मेंबर बन सकता है। कंक्रीट, हाँ ये तो कंक्रीट है, ये छोटा है, ASSOCIATION छोटा है, बड़ा कंक्रीट है, ये कंक्रीट है, दिखता है, और ऑर्गेनाइज्ड भी है, ये तो तीनों सही है। हमें क्या बोलना है? नॉट रिलेटेड टू ASSOCIATION। कौन गलत है? ASSOCIATION का लीगल स्टेटस होता है, वो केस कर सकता है, उस पर केस हो सकता है, वो अपने मेंबर्स के ऊपर भी कर सकता है एक्शन, तो ये गलत है क्योंकि ASSOCIATION इज ए लीगल, उसका, उसका एक legal, is a legal body, ठीक है, उसका एक लीगल स्टेटस है। तो इसका जो सही आंसर है वो ये है, क्योंकि क्वेश्चन बता रहा था नॉट रिलेटेड टू ASSOCIATION।
Which of the following is not true, बताइए कौन सा ट्रू नहीं है। Members of association are bound to obey rules, हाँ ये तो ट्रू है। अरे मेंबर्स को तो मानना है रूल्स को। दूसरा, association have a legal status, ये भी तो सही है, ASSOCIATION एक लीगल बॉडी है। ASSOCIATION में भी परमानेंट और टेम्पोररी, ये भी सही है। ASSOCIATION या तो टेम्पोररी होगी या परमानेंट होगी, ठीक है ना। ASSOCIATION is mainly and informal, ये गलत है। ये बोल रहा है कि ASSOCIATION ज्यादातर इनफॉर्मल है, नहीं, मैं बार-बार आपको बता रहा हूं कि फॉर्मल है ज्यादातर ASSOCIATION, फॉर्मल है ज्यादातर ASSOCIATION, और फॉर्मल का ज्यादातर रिटर्न होता है, तो रिटर्न है उनके रूल्स, तो ज्यादातर रूल्स रिटर्न है और रिटर्न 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 रूल्स है और फॉर्मल है, यही तो बता रहा था। लेकिन यहां पे बोल रहा है कि ज्यादातर इनफॉर्मल है, नहीं, ASSOCIATION जो है ज्यादातर फॉर्मल होती है, उनके रिटर्न रूल्स होते हैं, इनका अपना उन, उनका अपना एक रजिस्ट्रेशन भी होता है। देखो ASSOCIATION का रजिस्ट्रेशन भी होता है, आपको अभी आपको लास्ट वाले एमसीक्यू पे ये क्लियर हो जाएगा। जब अभी रिसेंटली एक ASSOCIATION को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने रिमूव किया, उसको ASSOCIATION के लिस्ट से डिबार किया। अभी बताऊंगा, टेंशन ना लो। <clears throat> अब सुनिए आगे, which of the following is false, कौन सा इनमें गलत है बताइए। Community and society water and, ये सही है। Members of ASSOCIATION have common interest, ये सही है। मेंबर्स ऑफ ASSOCIATION को कॉमन इंटरेस्ट के साथ साथ कुछ खास इंटरेस्ट होते हैं स्पेसिफिक, ये भी सही है। ASSOCIATION is entirely self sufficient, नहीं, ये कहां है सेल्फ सफिशिएंट, इसके तो एक दो ही इंटरेस्ट होते हैं, तो सेल्फ सफिशिएंट वो होता है जिसके जनरल इंटरेस्ट हो, जिसके बहुत सारे मकसद हो। सेल्फ सफिशिएंट होता है कि खुद ही हर एक काम करना, सेल्फ सफिशिएंट खुद ही ASSOCIATION का खुद ही सारे मसले करता है। एक दो उनका एम ही, उनका गोल ही होता है लिमिटेड, उनका पर्पस ही होता है लिमिटेड। अरे लिमिटेड गोल बोलो, लिमिटेड पर्पस बोलो, लिमिटेड एंड बोलो, लिमिटेड, ठीक है ना, ओके। उसके बाद ASSOCIATION is, एक सेकंड यार, ये मैंने जो बोला आपको वो दिमाग में आना चाहिए। देखो देखो यहां पे क्या लिखा है, इनका लिमिटेड स्पेसिफिक पर्पस होता है। पर्पस बोलो, गोल बोलो, एंड बोलो, इंटरेस्ट बोलो, नीड बोलो, ऑब्जेक्टिव बोलो, एम बोलो, एक ही बात है, यहां पे भी एक ही बात है, ठीक है, ओके। अब और एक सवाल है आपके सामने, बताइए ये वाला question, sorry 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 sorry, हाँ, which of the following is not true बताना है। कहां गए हम, ये तो हुआ, ये भी तो हुआ है ना, ये बताइए इनमें से कौन नहीं है ट्रू, नॉट ट्रू। तो ये सही है, ये सही है, ASSOCIATION में भी ये भी सही है, तो ये है ASSOCIATION in mainly an informal organisation, यही है नॉट ट्रू, तो यही है आपका सही आंसर। उसके बाद which of the following is false, आपको बताना कौन सा गलत है, ये आपको है गलत, तो ये भी मैंने आपको बताया ये गलत है। उसके बाद ASSOCIATION इज है, बताइए नॉट ए लीगल बॉडी, ये नहीं है लीगल बॉडी, ये तो गलत है। ASSOCIATION is informal organisation only, ये भी गलत है क्योंकि ज्यादातर तो फॉर्मल है। ASSOCIATION इज लार्जर, अरे नहीं लार्जर कहां, ASSOCIATION तो सबसे छोटा है। ASSOCIATION इज एब्स्ट्रैक्ट, अरे नहीं वो तो कंक्रीट कंसेप्ट है। ASSOCIATION is created deliberately by people, क्योंकि ASSOCIATION है आर्टिफिशियल मैन मेड।
वो स्पॉन्टेनियस नहीं है सोसाइटी कम्युनिटी की तरह। ASSOCIATION has a limited significance because, बताइए ASSOCIATION की कम सिग्निफिकेंस क्यों है? ASSOCIATION टेम्पोरेरी हो सकता है, ASSOCIATION के कुछ ही पर्पसेस हो सकते हैं, तो बोथ एंड बी। वैसे तीसरा भी एक बोला था, ASSOCIATION के लिमिटेड मेंबरशिप भी है। मेंबर, ये तीन मैंने बोले थे ना, ASSOCIATION के लिमिटेड मेंबरशिप है, लेकिन इस आंस-, इस क्वेश्चन के हिसाब से ये दोनों सही है क्योंकि इसने थर्ड वाला ऑप्शन दिया नहीं है, लिमिटेड मेंबरशिप वाला ऑप्शन नहीं दिया है। ASSOCIATION is based on cooperative spirit. This cooperation क्यों है? ये कॉपरेशन क्यों है? ताकि वी फीलिंग है? नहीं, वो तो कम्युनिटी में है। ताकि ज्यादा प्यार पसंद करते हैं एक दूसरे को? नहीं, वो भी नहीं है। नेचुरल बॉन्ड है, नेचुरल बॉन्ड है, नहीं वो भी नहीं है। अरे मेंबर्स इसलिए कॉपरेशन कर रहे हैं क्योंकि ये बात सही है। Members are bound to obey rules and have common goals. एक तो वो रूल्स ओबे करते हैं और उनका कॉमन एक गोल होता है, जैसे उन सबको मिलकर गवर्नमेंट बनानी है तो इसलिए वो आपस में कॉपरेशन करते हैं। What is an ASSOCIATION in sociology? बताइए। ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स नहीं। हाँ, अगर ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स होते हैं यूनाइटेड एक फुटबॉल क्लब बनाने के लिए तब मानते हैं हम, नहीं ये तो नहीं है। What is an ASSOCIATION in society? Formal organization of individuals with a common purpose. यही तो है सही आपका जवाब, ठीक है। कैजुअल नहीं, कैजुअल मतलब ऐसी गैदरिंग होगी किसी जगह, वो तो नहीं है। ऐसे नेटवर्क ऑफ सोशल मीडिया अरे नहीं, वो तो वर्चुअल कम्युनिटी में मैंने आपको पढ़ाया हुआ था। Dash is an artificial creation wire and natural. बताइए आर्टिफिशियल कौन है? अरे ASSOCIATION ही तो आर्टिफिशियल है और कम्युनिटी नेचुरल है, है ना। ASSOCIATION आर्टिफिशियल है, उसको आप खुद बनाते हैं तो वो आर्टिफिशियल है, उसको आप खुद बनाते हैं तो वो तो आर्टिफिशियल है। बताइए कि ASSOCIATION के लिए कौन सा अप्लाई होता है, वो कम्युनिटी सोसाइटी के लिए नहीं अप्लाई होता। तो हमको ढूंढना है ASSOCIATION के लिए कौन सा अप्लाई होता है जो सोसाइटी के लिए नहीं होता। कौन सा अप्लाई होता है ASSOCIATION के लिए बताइए। कॉन्फ्लिक्ट के चांसेस मिनिमम होते हैं। हाँ, ASSOCIATION में कॉन्फ्लिक्ट के चांसेस बहुत कम होते हैं। क्यों? क्योंकि मेंबर तो बाउंड है रूल्स को अबे करना, ठीक है, और उनको गवर्नमेंट बनानी है तो वो एक दूसरे से कॉपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो लाइक करे या ना, ना लाइक करे, तो ये तो सही है, ठीक है। सोसाइटी में क्या होता है, सोसाइटी में कॉन्फ्लिक्ट भी होता है, कॉपरेशन भी होता है, तो ये मुझे सही अभी लग रहा है। देखते हैं मोस्ट अप्रोप्रिएट कौन होता है फिर लास्ट में। In it there are bound to be conflicts. अरे नहीं, कॉन्फ्लिक्ट तो इधर होते नहीं, हमें ASSOCIATION के लिए पहले देखना है विच अप्लाइज टू ASSOCIATION। तो आप लोग ये देखो कि ये चार अप्लाई होते हैं ASSOCIATION को कि नहीं। पहला तो अप्लाई होता है, दूसरा अप्लाई नहीं होता। In it conflict and cooperation को नहीं भाई, ये भी कॉन्फ्लिक्ट भी नहीं, कॉपरेशन है लेकिन कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, तो ये भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, या आप कह सकते हो बहुत ज्यादा मिनिमम है। अभी मेरे लिए ये पहला ही ऑप्शन करेक्ट है। मेंबरशिप कंपलसरी है ASSOCIATION के लिए। अरे नहीं, ASSOCIATION के लिए कहां है मेंबरशिप कंपलसरी? मेंबरशिप वॉलंटरी है, आप खुद चाहते हो मेंबरशिप ज्वाइन करना, विड्रा करना आप तक है, तो ये भी नहीं है। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर ए ही है, ठीक है। <clears throat> Which of the following is not a characteristics of ASSOCIATION? बताइए कौन नहीं है ASSOCIATION का characteristics. Fixed and written rules ये है, क्योंकि होते हैं ज्यादातर तो रिटन रूल्स ही होते हैं। लिमिटेड मेंबरशिप ये भी है, क्योंकि मेंबरशिप तो लिमिटेड ही होते हैं। ऑफिस बेस्ड, हाँ इनका एक अपना ऑफिस होता है, ये भी है। अनकॉन्शियसली फॉर्म्ड ये नहीं है, और सवाल यही था नॉट ए कैरेक्टरिस्टिक, ये नहीं है कैरेक्टर। अनकॉन्शियसली मतलब जो खुद ही बन गया, स्पॉन्टेनियसली बन गया। लेकिन हाँ, ये तो डेलिबरेटली हम बनाते हैं, प्लानेड, आर्टिफिशियल, मैन मेड, तो अनकॉन्शियसली फॉर्मड ये नहीं, हम तो कॉन्शियस होके इसको बनाते हैं। कॉन्शियस सब मिलके पहले मिलते हैं, यूनाइट होते हैं, फिर बनाते हैं। ASSOCIATION का नाम का मतलब ही है यूनाइट होना, मिलके बनाना। तो ये है नॉट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ASSOCIATION और यही आपका आंसर है क्योंकि सवाल था not. Which of the following is a feature of ASSOCIATION? बताइए कौन सा है feature of ASSOCIATION? Mandatory membership है नहीं, मैंडेटरी कहाँ है, आपकी अपनी मर्जी है। आइसोलेटेड नहीं, आइसोलेटेड इंडिविजुअलिज्म कहाँ है, इंडिविजुअल कहाँ आइसोलेटेड होता है, उनको कॉपरेशन में ही काम करना है, कोऑपरेटिव स्पिरिट होता है, कलेक्टिव एक्शन करना है, कॉपरेशन में रहना है। लैक ऑफ कम्युनिकेशन चैनल्स, अरे इसका कोई रोल ही नहीं है। शेयर्ड इंटरेस्ट्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, मैंने बोला ना शेयर्ड बोलो या कॉमन बोलो, अलग अलग बुक्स पे अलग अलग चीजें लिखती हैं, लिखी है, लेकिन मैंने सारी चीजें आपको बता दी। मैं वर्ड बाय वर्ड इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं आप जब अलग अलग बुक्स पढ़े तो आपको दूर से समझ आना चाहिए। कोई बुक शेयर्ड लिखती है, कोई बुक कॉमन लिखती है, एक जैसी बात है, सबके शेयर्ड ऑब्जेक्टिव्स या कॉमन ऑब्जेक्टिव्स या इंटरेस्टेड होते हैं। तो यही है आपका feature of ASSOCIATION। Dash is natural, dash is artificial. देखिए नेचुरल आर्टिफिशियल आपका ASSOCIATION है, तो आप यहां से ढूंढ लो ASSOCIATION किधर है, किधर है ASSOCIATION, तो ऊपर पहले ही है ना ASSOCIATION, क्योंकि आर्टिफिशियल तो ASSOCIATION ही है, बाकी सोसाइटी और कम्युनिटी दोनों नेचुरल है, ठीक है ना, खुद ब खुद बन जाते हैं। ये ASSOCIATION आर्टिफिशियल है, तो याद रखना society is natural, ASSOCIATION is artificial, ठीक है। या यहां तक क्लियर हुआ, यही है इसका answer. An ASSOCIATION is formed when, बताइए, when people are united for a purpose, ये बात सही है, पीपल यूनाइट हुए हैं for purpose, the people have general purposes. अरे नहीं, पीपल को स्पेसिफिक या लिमिटेड पर्पसेस होते हैं, limited purpose, limited goal, specific goal होता है, लेकिन जनरल नहीं, जनरल नहीं, तो ये गलत है। The people are only united, अरे पीपल ओनली यूनाइटेड से क्या हुआ, वो तो क्राउड हो गया, यूनाइट हो गए सब एक जगह, वो तो मॉब भी हो सकता है, वो तो किसी फंक्शन में हम मिल गए, वो तो किसी किसी फेस्टिवल पे हम मिल गए। नहीं, मिलने का मतलब नहीं है ASSOCIATION, ओनली यूनाइटेड नहीं है। यूनाइटेड के बाद, यूनाइटेड के बाद कॉमन गोल होना, कॉमन गोल होना और ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में बन, बनाते हैं ASSOCIATION। कॉमन गोल के साथ साथ फिर ऑर्गेनाइज्ड भी होना चाहिए। ये, ये छोड़ो, तो आंसर हमारा तो पहला ही है, शॉर्ट में सिंपल है, ये है people are united for a, for a purpose, किसी पर्पस के लिए, है ना, किसी पर्पस के लिए, और उनका पर्पस वो कॉमन होता है, कॉमन के साथ साथ लिमिटेड भी होता है। कॉमन मतलब सब मिलके, स्पेसिफिक कॉमन मतलब शेयर्ड मतलब सबका मिला हुआ एक ही, और लिमिटेड का मतलब एक, जैसे सबका, जैसे सब मिलके क्या चाहते हैं, गवर्नमेंट बनाना, पॉलिटिकल पार्टी हमारी जो है, तो सबका शेयर्ड है इंटरेस्ट, सबका कॉमन गोल है। क्या गोल है? वो गोल बड़ा स्पेसिफिक है, एक ही है, गवर्नमेंट बनाना, वो लिमिटेड है गवर्नमेंट बनाना, ठीक है, okay.
Pick up one of the following which applies to association but not community. बताइए, ASSOCIATION के लिए है, कम्युनिटी के लिए नहीं है। It is action can be challenged in court of law. ASSOCIATION के एक्शंस चैलेंज हो सकते हैं कोर्ट ऑफ लॉ में, सही बात है, ये सही है। It has no legal status. ASSOCIATION का तो लीगल स्टेटस होता है, ये गलत है। हमें ASSOCIATION पहले है ना, अप्लाइज टू ASSOCIATION, तो आप ASSOCIATION ही दिमाग में रखो फिलहाल, तो दूसरा गलत है। It is governed most by, अरे नहीं, ज़्यादातर इनफॉर्मल लॉज है। For its formation no space, अरे नहीं, फॉर्मेशन के लिए स्पेसिफिक एफर्ट चाहिए। अरे हाँ, हम बनाने के लिए एफर्ट चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है, रूल बनाना है, लॉज बनाने हैं, ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप बनाना है, देखना है हम सबका कॉमन गोल होना चाहिए। फिर जब, फिर जाके हम पॉलिटिकल पार्टी का एक आईन बनाएँगे, कॉन्स्टिट्यूशन बनाएँगे, सब मतलब बड़ा मुश्किल है। तो कहने का मतलब शॉर्ट में ये है, ये है आपका सही, और कम्युनिटी के लिए ये अप्लाई नहीं है। क्यों? क्योंकि कम्युनिटी का लीगल स्टेटस नहीं होता, वो, वो आप चैलेंज नहीं कर सकते in court of law. Community को आप चैलेंज नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? उस पर केस क्यों नहीं हो सकता पूरी की पूरी कम्युनिटी पे? भाई कम्युनिटी का एक इंसान आपको कुछ बोले तो आप पूरी एसटी कम्युनिटी को केस नहीं कर सकते, ठीक है ना। What distinguishes an association from a casual normal group? एक होता है कैजुअल ग्रुप। कैजुअल मतलब हम मिलके तो यार, यार दोस्त मिले, चाय पीने गए, खेलने गए, एक कैजुअल ग्रुप है ये। लेकिन ASSOCIATION क्या होता है? ऑर्गेनाइज्ड होता है, वो फॉर्मल टाइप होता है ज़्यादातर। मैंने बोला ना ज़्यादा फॉर्मल है, तो फॉर्मल स्ट्रक्चर होता है उनका और ऑर्गेनाइज्ड होता है। तो यही है आपका सही जवाब। पहले ही हम चलते हैं आगे, ठीक है। प्राइमरी गोल क्या है ASSOCIATION का? इकोनॉमिक प्रॉफिट। अरे नहीं, इकोनॉमिक आधे आधे हैं economic associations related to economy, वो हम पढ़ेंगे। पर्सनल एनरिचमेंट, अरे इंसान जा सकता है पर्सनल एनरिचमेंट के लिए, ये आपको सही लग रहा होगा। सोशल इंटरेक्शन, हाँ सोशल इंटरेक्शन भी तो जरूरी है, लेकिन हमें इस क्वेश्चन में मोस्ट अप्रोप्रिएट देखना है। ये चीजें मैंने आपको पढ़ाई भी नहीं लेक्चर में शायद, है ना, ये चीजें भी ठीक है। हाँ, अभी मैं आपको पढ़ाऊँगा ना इसी वीडियो में थोड़ा सा टाइम लेके। इकोनॉमी भी है एक, ठीक है ना, पर्सनल कोई, कोई फुटबॉल क्लब ज्वाइन करेगा अपनी पर्सनल ग्रोथ के लिए, ठीक है, सोशल इंटरेक्शन भी तो होता है, लेकिन ये चीजें मैंने पढ़ाई भी नहीं, उतनी इंपॉर्टेंट है नहीं। हमें मोस्ट अप्रोप्रिएट देखना होता है आंसर का। तो याद रखना पर्पस क्या है, कॉमन गोल्स को अचीव करना, common goals, ends, aims, objectives, needs, interests, purposes को अचीव करना, इसलिए ASSOCIATION बनाई जाती है। ASSOCIATION और deliberately formed. Who among the following observations do not apply to the notion of association? The nature of association is temporary. बताइए। हाँ ये तो सही है, हमें बताना है does not apply, हमें बताना है कौन सा गलत है इनमें से, और वही आपका आंसर होगा। ASSOCIATION is formed with intention and goal. हाँ इसमें तो इंटेंशन एंड गोल्स होना चाहिए और वो कॉमन होने चाहिए, है ना, सबके, ठीक है ना, और वो एक गोल होना चाहिए या limited number of. ASSOCIATION is a concrete, हाँ ये तो सही है, ASSOCIATION कंक्रीट कंसेप्ट है। ASSOCIATION entails community feels and definite territory, नहीं वो कम्युनिटी में होता है कम्युनिटी फीलिंग और डेफिनेट टेरिटरी। ASSOCIATION के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि कम्युनिटी फीलिंग हो और कोई डेफिनेट टेरिटरी हो। ASSOCIATION के बनने के लिए ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है, याद रखना, ठीक है, ओके।
तो याद रखना ASSOCIATION के लिए जरूरी, कम्युनिटी के लिए, कम्युनिटी के लिए हमेशा याद रखना कम्युनिटी फीलिंग होनी चाहिए और डेफिनेट टेरिटरी होनी चाहिए। ASSOCIATION के लिए आपको मैंने बोला क्या है, यूनाइट होना, कॉमन गोल होना और, और ऑर्गेनाइज्ड होना, लिमिटेड नंबर ऑफ गोल्स फिर होना कॉमन के साथ साथ, और आर्टिफिशियली हम उसको बनाते हैं, ठीक है, ओके। और फिर बनाने के बाद फिर डिसाइड करते हैं कौन सी टेरिटरी होगी कौन सी नहीं होगी। बनाने के बाद ये आर्टिफिशियल है, उसकी टेरिटरी ऐसे चेंज कर सकते हैं, ऑफिस इस इधर से उधर आर्टिफिशियल है, इसलिए डेफिनेट टेरिटरी जरूरी नहीं है, ठीक है ना। हमने ये पढ़ा भी नहीं लेक्चर में ये कंसेप्ट। हाँ, वैसे ये बात सही है कि किसी भी चीज़ का टेरिटरी होता है, चाहे वो सोसाइटी हो, कम्युनिटी हो, ASSOCIATION हो, लेकिन ये नहीं है ASSOCIATION बनने के लिए बेसिक रूल टेरिटरी का होना, ठीक है, ओके। आप किस जग, किसी जगह हो, हम किसी जगह हैं, तो हम अभी पॉलिटिकल पार्टी बनाएंगे, किसी कोई भी ऑफिस में रख लेंगे, किसी भी जगह पे रख लेंगे, ठीक है। What is the common purpose of ASSOCIATION? बताइए, टू जनरेट प्रॉफिट? नहीं, किसी एक ASSOCIATION का हो सकता है, लेकिन ये उतना अप्रोप्रिएट नहीं है। फिलहाल मैं छोटी टिक मारूंगा। टू प्रोवाइड सोशल, आ, कोई सोशलाइजेशन, थोड़ी सी छोटी टिक, चलो सोशल, सोशलाइजेशन के लिए, सोसाइटी का सीखने के लिए हो सकता है सोसाइटी में किस तरह से क्या करना क्या ना, छोटी सी टिक, नॉट इंपॉर्टेंट ना। टू प्रमोट इंडिविजुअल इंटरेस्ट, अरे नहीं, इंडिविजुअल तो नहीं होता इसमें, तो कॉमन इंडिविजुअल अपना तो, अपना तो कोई काम नहीं चला सकता, उसको तो उसे, उसको तो ASSOCIATION से बाहर निकालेंगे। और शेयर्ड इंटरेस्ट होता है, to achieve shared goals and objectives, यही है सही, यही मैंने इस लेक्चर में बताया, तो जो मैं बताता हूं वही मोस्ट अप्रोप्रिएट ही होता है आपके आंसर में। Which of the following is not an essential feature? कौन नहीं है essential feature? A group of people, ये है, ये ग्रुप ऑफ पीपल ये एसेंशियल है, हाँ ये तो है, क्योंकि ग्रुप ऑफ पीपल होना चाहिए, ठीक है ना, छोटी टिक मारूंगा अभी। अच्छा सवाल है not essential, community sentiments, अरे कम्युनिटी सेंटिमेंट्स हो या ना हो, हमने ये किसी जगह नहीं पढ़ा, ये नहीं है एसेंशियल फीचर, आपने मेरे नोट में ये नहीं देखा कम्युनिटी सेंटिमेंट्स, तो ये नहीं है एसेंशियल फीचर, याद रखना। रूल्स एंड प्रोसीजर होने चाहिए, कॉमन पर्पस तो होना चाहिए, इन दोनों को मैं तो बड़ी टिक मारूंगा, ए ग्रुप ऑफ पीपल को छोटी टिक मारूंगा, क्योंकि ये तो ग्रुप ऑफ पीपल तो हर एक के लिए चाहिए ही चाहिए, वैसे सोसाइटी हो, कम्युनिटी हो या ASSOCIATION हो। इनमें बताइए कौन सा है correct. Society older than ASSOCIATION, हाँ सोसाइटी तो पुरानी है, बोलते हैं जब इंसान आया सोसाइटी भी आई, फिर जाके इंसान मिले और यूनाइट हुए, और यूनाइट होने के बाद कॉमन गोल देखा, फिर कुछ एक दो लिमिटेड पर्पसेस रखे, गोल्स रखे, वो फिर आर्टिफिशियली उसको बनाया और ऑर्गेनाइज्ड तरीके से बनाया और pre defined rules and regulations लाए और ज्यादातर रिटर्न में था और फॉर्मल तरीके से बनाया, और फिर इंसान को अपनी मर्जी है उसका मेंबर बनना या ना मेंबर बनना वॉलंटरी है। तो कहने का मतलब यह है सोसाइटी ओल्डर है, ठीक है, पहले सोसाइटी आई फिर ASSOCIATION बनाई लोगों ने। सोसाइटी में भी ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड, लेकिन ASSOCIATION ऑर्गेनाइज्ड ही होती है, यह भी सही है। एम ऑफ सोसाइटी जनरल है, जनरल है, लेकिन ASSOCIATION का पर्टिकुलर है, पर्टिकुलर है, लिमिटेड है, स्पेसिफिक पर्पस है, पर्टिकुलर पर्पस है, लिमिटेड पर्पस है, यह भी सही है। Society is marked by both cooperation and conflict, हाँ, लेकिन ASSOCIATION में कॉपरेशन ही होती है, यह भी सही है।
सोसाइटी एक system web of social relationships है, ASSOCIATION एक ग्रुप ऑफ पीपल है, ये भी किसी हद तक सही ही है। ASSOCIATION एक ग्रुप ऑफ पीपल है, लेकिन इतना अच्छा नहीं है, लेकिन हाँ सही है, हम तो इसको भी सही मानेंगे क्योंकि सोसाइटी है system of web of social relationships आपने पढ़ा है। ASSOCIATION एक ग्रुप ऑफ पीपल है, ठीक है, लेकिन पूरा लिखना था इसको, चलो इसको मैं इनकम्प्लीट मानूंगा फिलहाल। लेकिन इसका आंसर जो है मोस्ट अप्रोप्रिएट यही है, ऑल ऑफ द अबव। वैसे एग्जामिनर जब ये क्वेश्चन JKSSB पूछे ना तो कंसेप्ट को क्लियर हमेशा रखना चाहिए, बाद में JKSSB को खुद प्रॉब्लम होती है। ये लाइन पूरी लंबी करके इधर लिख लो बाकी जिसने भी ये क्वेश्चन फ्रेम किया है। अब सुनिए, सबसे पहले हम आपको डेफिनेशंस कराएंगे और जो जो इंपॉर्टेंट है वो हम ट्रिक के जरिए आपको याद भी कराएंगे। सबसे पहले समझाते हैं कि मैकाइवर साहब ने क्या बोला। मैकाइवर साहब ने बोला कि ASSOCIATION जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको डेलिबरेटली फॉर्म किया गया है, किस लिए? ताकि कुछ इंटरेस्ट्स या सेट ऑफ इंटरेस्ट जो है उनको हासिल किया जाए, विच इट्स मेंबर्स शेयर, जो उनके मेंबर के इंटरेस्ट है। पी एस जिसबर्ट ने क्या बोला? ASSOCIATION क्या है? Group of people united for a specific purpose और लिमिटेड नंबर ऑफ पर्पसेस, कुछ पर्पसेस या लिमिटेड नंबर ऑफ पर्पसेस। बोगार्डस ने बोला ASSOCIATION क्या है? Working together of people to achieve some purpose. गिलिन गिलिन ने क्या बोला? ASSOCIATION है ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स जिन जो यूनाइट हुए हैं फॉर स्पेसिफिक पर्पस या पर्पसेस, और वो एक दूसरे के साथ जुड़े हैं, हेल्ड टुगेदर बाय रिकॉग्नाइज्ड या सैंक्शनड मोड्स ऑफ प्रोसीजर और बिहेवियर। याद रखना वो जुड़े हैं एक दूसरे के साथ इस ऑर्गेनाइजेशन के मोड्स ऑफ प्रोसीजर जो सैंक्शनड है, रिकॉग्नाइज्ड मोड्स ऑफ प्रोसीजर है, रूल्स है, रेगुलेशंस है, उनकी वजह से एक दूसरे के साथ ये जुड़े हुए हैं। गिलिन गिलिन के बाद, गिलिन गिलिन के बाद मॉरिस जिन्स ने, जिन्सबर्ग ने क्या बोला? ASSOCIATION है ग्रुप ऑफ सोशल बींग्स, जो सोशल बींग्स एक दूसरे के साथ रिलेटेड है, इसलिए कि उन सब में क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है कॉमन। वो एक दूसरे के साथ जुड़े क्यों हैं? ताकि, क्योंकि वो ऑर्गेनाइजेशन के हिस्सेदार हैं, ऑर्गेनाइजेशन के, के अंडर है वो, ठीक है ना, विद ए व्यू। और ऑर्गेनाइजेशन क्यों बनाई है? ताकि उनके अपने स्पेसिफिक एंड या एंड्स को सिक्योर किया जाए, हासिल किया जाए। जीडीएच कोले ने क्या बोला? ASSOCIATION जो है, इसने बोला कि यह ग्रुप ऑफ पीपल तो सभी बोल रहे हैं, जो परस्यू करेगा कॉमन पर्पस जिनका होगा, कोर्स ऑफ कोऑपरेटिव एक्शन होगा उनका, और वो सब एग्री करेंगे, उनका एक पर्पस होगा और वो सब एग्री करेंगे upon certain modes of procedure. सब लोग एग्री करेंगे अपॉन सर्टन मोड्स ऑफ प्रोसीजर और, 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 और इन हाउ एवर रिडिमनरी फॉर्म, मतलब कि वो कॉमन मोड्स ऑफ प्रोसीजर किसी भी फॉर्म में क्यों ना हो, किसी भी रिडिमनरी मतलब बेसिक फॉर्म में क्यों ना हो, सिंपलेस्ट फॉर्म में क्यों ना हो, लोवेस्ट फॉर्म में क्यों ना हो, लेकिन वो होगा कॉमन मोड्स ऑफ प्रोसीजर होगा और ए रूल ऑफ कॉमन एक्शन होगा। तो कहने का मतलब यह है कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर basic rules, simple rules, simple जो कोड ऑफ कंडक्ट होता है, रूल्स होता है, रेगुलेशंस होता है, वो क्यों ना बेसिक ही हो, सिंपल ही हो, लोवेस्ट फॉर्म में ही हो, फॉर्मल ही हो, इनफॉर्मल ही हो, रिडिमनरी हो, मतलब बेसिक ही हो क्यों ना हो, लेकिन वो जरूर होते हैं।
अब एक बात कहूँ, याद कैसे रखते हैं? देखो, याद रखने से पहले ना मैं एक बात कहूँ, मैकाइवर जो है ना, मैकाइवर, इसके बारे में एक बात कहूँगा फिर याद कराऊंगा। मैकाइवर के बारे में एक बात कहूंगा फिर याद कराऊंगा। मैकाइवर और पेज ने क्या बोला? मैकाइवर ने बोला, खासकर मैकाइवर और पेज ने क्या बोला, तीन रास्ते हैं एक इंसान के पास कि वो फुलफिल करे अपने एंड, अपने नीड्स, अपने गोल्स, अपने ऑब्जेक्टिव्स। तीन रास्ते हैं। एक एलोन, मतलब इंडिपेंडेंट वो रहे, अकेला रहे और सारी चीजें करे दुनिया में, ये पॉसिबल नहीं है, मुश्किल है, पॉसिबल नहीं है। दूसरा, कॉन्फ्लिक्ट करे, अगर उसको कोई चीज हासिल करनी है तो वो दूसरे इंसान को मारे, पीट या उस, उससे छीन के ले वो चीज और खाए। अगर उसको खाना है कुछ या उसको पॉलिटिकल पार्टी बनानी है या गवर्नमेंट बनानी है तो दूसरे इंसान को वो मार के बनाए, दूसरे इंसान से वो स्नैच करे, कन्फ्लिक्ट करे, लड़ाई झगड़ा करके, मनमानी करके आगे जाए, वो फिर फुलफिल नीड कर सकता है वैसे भी, लेकिन ये सही नहीं है, ये मॉरल नहीं है, मॉरल, मॉरल, मॉरली गुड नहीं है, ठीक है। लड़ाई झगड़ा करके हासिल करना कुछ, फुलफिल करना नीड्स का ठीक नहीं है। और मैकाइवर ने बोला, और मैकाइवर और पेज ने बोला सबसे बेस्ट है कॉपरेशन। जब लोग यूनाइट होंगे, कॉपरेट करेंगे एक दूसरे के साथ और फिर फुलफिल करेंगे नीड्स को, फुलफिल करेंगे ऑब्जेक्टिव्स को, गोल्स को, ठीक है ना। और वही कॉपरेशन की वजह से वो ASSOCIATION बनाते हैं। कैसे? एक दूसरे के साथ यूनाइट होते हैं, कॉपरेशन करते हैं, कोऑपरेटिव स्पिरिट लाते हैं, कलेक्टिव एक्शन डिसीजन करते हैं। और फिर कॉपरेशन क्यों करते हैं? ताकि वो फुलफिल करे कुछ अपने नीड्स, तो वो ASSOCIATION बनाते हैं। तो ये मैकाइवर पेज ने बोला। और याद रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट, मैकाइवर ने क्या बोला, ऑर्गेनाइजेशन कोई भी हो और ASSOCIATION जो भी है, हैवंट गॉट एनी डिफरेंस। इसने ऑर्गेनाइजेशन पे बोला कि जो भी ऑर्गेनाइजेशन है ना दुनिया में, वो एक तरह का ASSOCIATION ही है, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन में भी यही है कि मिलना है, लीगल बॉडी है, कॉर्पोरेट कैरेक्टर है, कलेक्टिव स्पिरिट है ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है ना। ऑर्गेनाइजेशन जो है आर्टिफिशियल है, ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप है, वॉलंटरी होता है मेंबरशिप उस ऑर्गेनाइजेशन का, ये सारी चीजें ऑर्गेनाइजेशन में है। तो मैकाइवर ने बोला जो ऑर्गेनाइजेशन दुनिया की है वो तो ASSOCIATION ही है और इनमें कोई डिफरेंस नहीं है। मैकाइवर ने क्या किया, ऑर्गेनाइजेशन पे ध्यान दिया, ऑर्गेनाइजेशन पे ज्यादा फोकस किया। इसकी डेफिनेशन में भी ये ऑर्गेनाइजेशन का वर्ड है, तो आपके लिए ट्रिक यही है। अगर सवाल आए किसने बोला organisation and ASSOCIATION haven't got any difference, MacIver. Organisation याद रखना। मैकाइवर ने बोला ASSOCIATION एक ऑर्गेनाइजेशन है, याद रखा। मैकाइवर याद रहेगा, अब याद रहेगा क्योंकि उसने बोला ऑर्गेनाइजेशन ASSOCIATION में कोई डिफरेंस ही नहीं है, याद रहेगा। अब सुनो, इंपॉर्टेंट दूसरा है बॉडी, बॉडी गार्ड, ठीक है ना, बोगार्ड्स। बॉडीगार्ड से आप कह सकते हैं बॉडी गार्ड <clears throat> या, या गार्ड, गार्ड जो गार्ड होता है, गार्ड किसी भी एटीएम से गार्ड जो होता है ना, गार्ड जो भी होता है ना, गार्ड जो भी होता है वो बहुत ज़्यादा मेहनत करता है। वर्किंग, वर्किंग, वर्किंग के साथ जुड़ के रखो। देखो ना, ज़्यादातर आपको वर्किंग किसी दूसरी जगह डेफिनेशन में देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर ईजी हो रहा है, जितना ईजी हो जाएगा उतना ईजी करके आप एग्जाम हॉल में घुस लेना, उतना कंफ्यूज, उतना कंफ्यूजन कम होगा, उतना लोड कम होगा, ठीक है। ईजी, ईजी रखो चीज़ों को। बुगाड़ या बॉडी गार्ड या गार्ड जो होता है, गार्ड जो होता है वो बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, या बॉडी गार्ड भी किसी का देखो ना जान अपनी देता है, वो बहुत ज़्यादा वर्क करता है। तो वर्क को किसी भी तरह से जोड़ो, आपके दिमाग में एटीएम के बाहर गार्ड आता है, देखो वो कितना वर्क करता है, ठीक है ना, उतना किसी भी तरह से दिमाग को जोड़ो इसके साथ, वर्किंग के साथ, याद रखना वर्किंग, ठीक है। वर्किंग गार्ड जो है बड़ा वर्क मेहनती होता है, वर्क करता रहता है, वर्क करता रहता है बहुत ज्यादा। या बॉडीगार्ड क्या करते हैं, बहुत सारे बॉडीगार्ड किसी होते हैं वो वर्किंग टुगेदर करते हैं, ठीक, कोई किसी भी तरह से जोड़ दो प्लीज। उसके बाद इंपॉर्टेंट याद रखना ये वाला और ये वाला इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। देखो कोली को याद रखना बड़ा ईजी है, जीडीएच कोले, सी ओ एल ई, कोले, कोले आपने सुना होगा, सी है इसमें, और इसकी डेफिनेशन में सी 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 पांच बार होगा। इसकी डेफिनेशन में देखो ना, common purpose, course of cooperative action, इसी तरह certain modes of procedure, rule of common action, पांच बार सी है इसकी डेफिनेशन में। तो कोहली साहब के भी पहले सी है और पांच बार डेफिनेशन में सी है। इसी तरह मोर्स जिन्सबर्ग, आप इसको याद रख सकते हो इस तरह। फॉर एग्जांपल ये भी इंपॉर्टेंट है, तो याद रखने के लिए क्या बताऊं आपको, हाँ मान लो जिन है, जिन है, ये जो जिन है ना आपके सामने आया, आपको लगा मैं एंड हो गया। देखो ना अभी वीडियो के बीच में इसको मैंने बनाया क्योंकि ये जिन्सबर्ग भी आया हुआ है बहुत बार एग्जाम में, तो इंपॉर्टेंट है तो कुछ ना कुछ ट्रिक बनानी है। तो सुनो, जिन आपके सामने ये जिन आया, आपने सोचा हम तो एंड हो गए, और ये एंड आपको दूसरी किसी डेफिनेशन में दिखेगा नहीं, ठीक है ना, तो आप इजीली कर सकते हो। तो जिन सामने आया, आपको लगा मैं तो आज एंड he हो गई। जिन को एंड के साथ जोड़ो प्लीज किसी भी तरह से। ये जिन लोग सोच रहे होंगे, जिन लोग सोच रहे होंगे कि आफाक सर ने हमको ट्रिक्स बनाने के लिए रखा हुआ है। <laughs> आपने जिन सामने देखा तो एंड, आपको लगा हम एंड हो गए। अच्छा, ये ट्रिक जितना इंपॉर्टेंट है ना अभी आपको पता चलेगा। देखो ASSOCIATION के कुछ एग्जाम्पल्स और टाइप्स पहले देखते हैं, फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करते हैं। ASSOCIATION की एग्जाम्पल क्या क्या है। पॉलिटिकल ASSOCIATION हो सकती है, उनका मकसद है पॉलिटिक्स में गवर्नमेंट बनाना, इलेक्शन जीत के, जैसे बीजेपी है, कांग्रेस है। इंडियन नेशनल ASSOCIATION मैंने क्यों डाला, क्योंकि मैंने देखा इस पे क्वेश्चंस आए हुए हैं। याद रखना इंडियन नेशनल ASSOCIATION एक ऐसी ASSOCIATION है, इंडिया की पहली ASSOCIATION, मगर नेशनल लेवल की, इंडिया की पहली फर्स्ट नेशनल लेवल की ASSOCIATION है ये। और ये ब्रिटिश इंडिया में बनाई गई थी, जब ब्रिटिशर्स थे यहां पे 1876 में बनाया था। 1876 में इसको किसने बनाया ये भी याद रखो, बहुत बार आया है, सुरेंद्रनाथ, चलो लिख ही लेता हूं, लिख ही लेता हूं, सुरेंद्रनाथ, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बनर्जी, ओके ओके, और एंड आनंद, आनंद मोहन, मोहन बोस। और इन्होंने ये बनाया था, इन्होंने ये बनाई थी कलकत्ता पे, कलकत्ता। तो इंडियन नेशनल ASSOCIATION इंडिया की पहली नेशनल, नेशनल ASSOCIATION है। इंडियन नेशनल ASSOCIATION पहली नेशनल ASSOCIATION है नेशनल लेवल की, ब्रिटिश इंडिया में बनाई गई थी 1876 में। किसने बनाई? सुरेंद्रनाथ बनर्जी एंड आनंद मोहन बोस। और कहां पे बनाई जनाब? कलकत्ता में। और एक पॉइंट याद रख लो अगर याद रखना चाहते हो कि फिर 1886 में इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ इसको मर्ज किया गया। फिर बाद में 1886 में, 1886 में इस आईएनओ को मर्ज किया गया इंडियन नेशनल कांग्रेस में, आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस में, ठीक है, ओके।
उसके बाद रिलीजियस ASSOCIATION, जो रिलीजन के बारे में ASSOCIATION बनाए अपना रिलीजन प्रोटेक्ट, प्रिजर्व या फैलाने के लिए, जैसे विश्व हिंदू परिषद है, रामकृष्ण मिशन है, आर्य समाज एक दो बार मैंने दिखाया हुआ है, ये है मुस्लिम लीग ऑफ जे एंड के। याद रखना इस मुस्लिम लीग के बारे में एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बोलूंगा। ये जो मुस्लिम लीग है ना, इसको, इस ASSOCIATION को अभी अभी कुछ ही टाइम पहले, कुछ ही, कुछ ही दिन पहले आप कह सकते हो, ministry of home, home affairs ने बोला था अनलॉफुल ASSOCIATION। इस ASSOCIATION को अनलॉफुल ASSOCIATION करार दिया गया अंडर यूएपीए एक्ट। यूएपीए क्या है? Unlawful activities and prevention act. उन्होंने बोला कि ये एंटी नेशनल एक्टिविटीज कर रहे थे जे एंड के में। मुस्लिम लीग जे एंड के की ASSOCIATION जो है उसको ministry of home affairs, ministry of home affairs या आप कह सकते हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या करार दिया? अनलॉफुल ASSOCIATION है ये। क्यों अनलॉफुल ASSOCIATION है? क्योंकि एंटी नेशनल इनको कुछ एलिमेंट्स दिख रहे थे। और unlawful ASSOCIATION under which act? UAPA. UAPA क्या है? Unlawful activities and prevention act. Okay, चलो बस इतना काफी है, बहुत ज्यादा हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट की भी ASSOCIATION होती है, अखिल भारतीय विद्री परिषद, उसी दिल्ली यूनियन ASSOCIATION है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की ASSOCIATION है, ठीक है, स्टूडेंट्स की ASSOCIATION होती है। लेबरर की ASSOCIATION है, जैसे trade union, all India trade union labourers के बारे में बात करता है। ट्रेड यूनियन किसके बारे में बात करता है? बोला मैंने आपको, लेबरर्स, वर्कर्स के बारे में। इसी तरह भारतीय मजदूर संघ है, हिंदू मजदूर पंचायत है, ओके। उसके साथ है professional ASSOCIATION, Jammu and Kashmir teacher ASSOCIATION है, प्रोफेशनल कोर्सेज का ASSOCIATION, मेडिकल ASSOCIATION, लॉयर्स की ASSOCIATION, डॉक्टर्स की ASSOCIATION, ये है प्रोफेशनल ASSOCIATION की एग्जांपल्स। इसी तरह इकोनॉमिक ASSOCIATION या बिजनेस ASSOCIATION की एग्जांपल्स है बिजनेस कॉर्पोरेशन या business ASSOCIATION, hotel owners ASSOCIATION, ठीक है। इसी तरह बिजनेस रिलेटेड इंटरनेशनल ASSOCIATION है रोटेरी क्लब और लायंस क्लब। ये दो एग्जांपल्स याद रखना, याद रखना, याद रखना, याद रखना, रोटेरी खासकर ये दो जो है ये इंटरनेशनल लेवल पे ASSOCIATION है। अब देखते हैं हम टाइप्स ऑफ ASSOCIATION। सुनो, ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, सुनो। मैकाइवर ने एंड पेज ने, मैकाइवर एंड पेज ने दो तरह के एसोसिएशंस बोले, दो टाइप्स के एसोसिएशंस बोले मैकाइवर और पेज ने। बोला एक ASSOCIATION है वो है स्पेशलाइज्ड, दूसरा है, तो याद रखना ASSOCIATION को क्लासिफाई किया गया मैकाइवर एंड पेज ने दो टाइप्स में, specialised ASSOCIATION, non specialised. Specialised में बोला दो तरह का है, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी ASSOCIATION बड़ी स्मॉल होती है, एस का मतलब यहां पे स्मॉल है, जैसे छोटे क्लब्स हैं, क्लब। और सेकेंडरी ASSOCIATION बड़ी है, एल का मतलब यहां पे लार्ज होती है, लार्ज है, तो सेकेंडरी ASSOCIATION लार्ज है, जैसे पॉलिटिकल पार्टीज, ठीक है। मैकाइवर एंड पेज ने जो नॉन स्पेशलाइज्ड बोला था, जो बोला ये वाली स्पेशलाइज्ड ज्यादा नहीं है, जैसे सोशल कोई सोशल, सोशल, सोशल क्लब्स जो है, जेंडर के रिलेटेड कोई क्लब बनाया, ठीक है ना, मेल फीमेल क्लब, ठीक है ना, इसी तरह जो बाकी होते हैं उनके क्लब जेंडर के बेसिस पे।
एज ग्रुप्स के बारे में क्लब, देखो यंग का क्लब, मैच्योर का club, old age club, young club वगैरह वगैरह, ठीक है, ओके, नॉट स्पेशलाइज्ड। उसके बाद वेबर ने दो तरह का बोला, community based association, federation based, federation based association. Weber ने बोला जो कम्युनिटी बेस्ड ASSOCIATION है ना, ये बहुत पुराने ASSOCIATION हैं जिनमें खास लाज रूल्स लिखे नहीं जाते थे, ऐसे ही ज़बानी होता था, इनफॉर्मल लाज रूल्स, ठीक है। वेबर ने बोला फेडरेशन बेस्ड ASSOCIATION वो ASSOCIATION है जो नए हैं, जो आजकल के ASSOCIATION है, रूल्स के बेसिस पे, लॉज के बेसिस पे, और बड़े फॉर्मल टाइप होते हैं, ठीक है, ओके। उसके बाद पावर के बेसिस पे ASSOCIATION है। पावर के बेसिस पे ASSOCIATION है तीन कैटेगरीज में। सवीरियन मतलब जो पावरफुल है, जैसे स्टेट, स्टेट एक ASSOCIATION है, पावरफुल है। सेमी सवीरियन जो आधी पावरफुल है, जैसे यूनिवर्सिटी, थोड़े से पावर होते हैं यूनिवर्सिटी के पास, लेकिन फिर भी वो डिपेंडेंट होता है स्टेट पे, गवर्नमेंट पे। इसी तरह नॉन सोवेरियन, जिनमें कोई पावर नहीं होता, छोटे लेवल पे कोई क्लब बनाए उनके हाथ में कोई पावर ही नहीं होता, वो उनके हाथ में कुछ नहीं, वो बस आ, अपने ASSOCIATION के अंदर ही जो रूल्स होते हैं उन पे चलते हैं, लेकिन बाकी कोई सुप्रीम नहीं है। स्टेट तो बड़ा सुप्रीम है, स्टेट बड़ा सुप्रीम है, स्टेट जो चाहे वो कर सकता है, पावरफुल है। On the base of duration association को डिवाइड किया गया टेम्पोरेरी और परमानेंट। टेम्पोरेरी मतलब थोड़ी देर के लिए, जैसे flood relief association, flood relief association थोड़ी देर के लिए। परमानेंट स्टेट, स्टेट हमेशा ही ASSOCIATION होता है, परमानेंट ही होता है, ठीक है ना, ओके। गवर्नमेंट, स्टेट, ये क्या है? परमानेंट ASSOCIATION। गवर्नमेंट हमेशा ही होता है, परमानेंट होता है। गवर्नमेंट आए किसी की या जाए किसी की, लेकिन गवर्नमेंट का जो नाम है ना वो वहीं रहता है। पॉलिटिकल पार्टी कभी पावर में आए, कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी पावर में आए तो पॉलिटिकल पार्टी आए कभी या ना आए कभी, लेकिन गवर्नमेंट जो होता है वो हमेशा होता है किसी ना किसी का ना, ठीक है ना। गवर्नमेंट परमानेंट है, क्योंकि गवर्नमेंट के बगैर कुछ नहीं हो सकता ना, स्टेट के बगैर कुछ नहीं हो सकता। Function, on the base of function biological association है, वो ASSOCIATION जो बायोलॉजिकल है, फैमिली एक टाइप है उसकी एग्जांपल है। रिक्रिएशनल ASSOCIATION जो एंजॉयमेंट के लिए, फन के लिए, रिक्रिएशनल मोमेंट्स के लिए ASSOCIATION है, जैसे म्यूजिक क्लब, टेनिस क्लब, ये फन वाले जो, जो भी है रिक्रिएशनल ASSOCIATIONS, ठीक है ना। इसी तरह वोकेशनल ASSOCIATIONS जहां पे स्किल्स डेवलप किए जाते हैं, जैसे ट्रेड यूनियन ज्यादातर वर्कर्स लेबरर्स के स्किल्स की बात करता रहता है गवर्नमेंट के साथ। और फिलेंट्रॉपिक ASSOCIATION, फिलेंट्रॉपिक का मतलब ये होता है चैरिटेबल पर्पसेस के लिए, ओके, <coughs> ठीक है ना, इतना के लिए। फिलेंट्रॉप को अगर आप डिक्शन-, डिक्शनरी पे सर्च भी करेंगे ना, तो डिक्शनरी में क्या बोलेगा, वो इंसान जो पैसा देता है गरीबों को, अ, पुअर को, जिसको जरूरत होती है, बीमारों को, ठीक है ना, फिलेंट्रॉप। तो फिलेंट्रॉपिक क्या है? चैरिटेबल ASSOCIATION है होती है। एक एग्जांपल है, कोई भी चैरिटेबल ASSOCIATION जो है वो फिलेंट्रॉपिक ASSOCIATION है, ठीक है ना, ओके। अब यहां तक क्लियर हुआ। अब कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स है, लेकिन इंपॉर्टेंट बुक्स किसने बोला? इंटरनेशनल सोशियोलॉजिकल ASSOCIATION. देखो आईएसए जो है इंटरनेशनल सोशियोलॉजिकल ASSOCIATION, इन्होंने टॉप 10 बुक्स के टाइटल में, टॉप 10 बुक्स के अंदर ये 10 बुक्स रखी। ये 10 बुक्स आप देख लो, इसका स्क्रीनशॉट उठा लो। ये ऑथर है, ये बुक्स हैं, ये ऑथर है, ये बुक्स हैं, इनका स्क्रीनशॉट उठा के रखो। ये बड़े इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकते हैं, चाहे सोसाइटी के रिलेटेड, ASSOCIATION के रिलेटेड या कम्युनिटी के रिलेटेड, क्योंकि ये आईएसए के अंडर बुक्स के अंदर बोला गया कि यही है दुनिया के top 10 books related to society, ASSOCIATION या जो आपका ये कम्युनिटी है। ओके, आप क्वेश्चन करते हैं।
Who has defined association by saying that association is usually working together of, बताया मुझे, वर्किंग काम कौन करेगा? Guard, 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 guard दिमाग में लाओ। Working together of people to achieve certain purpose. अरे अभी दिखाया वर्किंग टुगेदर ऑफ पीपल कहां पे है? गार्ड होगा, Bogardus. Working together of people to achieve some purpose, ये है बोगार्डस ने बोला, ठीक है ना। इजी है ना, इजी तो लगेगा ना, क्योंकि आपको मैंने, आपको मैंने ट्रिक जो समझाई उससे कुछ ना कुछ क्वेश्चन निकल जाएंगे। बोगार्डस, ठीक है, guards, guard, guard, guard. According to dash an association is an organisation. हाँ, किसने बोला ये ऑर्गेनाइजेशन की तरह है? किसने बोला organisation and association are haven't got any difference? ये मैकाइवर ने बोला था, तो मैकाइवर एंड पेज, मैकाइवर इसका आंसर होएगा। उसके बाद who said association is a group of individuals united for specific purpose and held together by recognized modes of procedure. <coughs> बताइए किसने बोला कि association is a group of individuals united, united, united for a specific purpose and held together by recognized। बताइए, देखो मैकाइवर में मैंने आपको बोला ऑर्गेनाइजेशन, तो वो ये नहीं है। बोगार्डस में आपने बोला, मैंने अभी working together, working, working, working बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है, वर्क करते हैं गार्ड, ठीक है ना। अच्छा, जिन में भी मैंने आपको बोला था एंड है लास्ट में, और जिन में एंड है लास्ट में, ठीक है ना, एंड या एंड्स। देखो ये तीन नाम नहीं लिखे ना तो आप कह सकते हो गिलिन गिलिन, और गिलिन गिलिन में ही है। हालांकि ट्रिक तो मैंने नहीं दी थी इसलिए शायद याद रखने में थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। यही तो बोला था गिलिन गिलिन में ही ये, अ, रिकॉग्नाइज्ड और sanctioned modes of procedure, recognised modes of procedure यहां पे दिया हुआ है क्वेश्चन में, ठीक है। ओके, अब देखो हु डिफाइंड, हालांकि क्वेश्चन जब होगा फ्रेम तो वो कंप्लीट ही होता है, ठीक है। चलो, हु कंप्लीट डेफिनेशन ही होती है, हु इसीलिए आसान होता है ट्रिक करना फिर बाद में। Who defined association as a group of social beings related to one another, ठीक है, हो नजर पड़ी मुझे स्पेसिफिक एंड और एंड्स। बताए मुझे आपके सामने अगर जिन आएगा तो आप बोलोगे हम तो एंड हो गए, जिन, जिन्सबर्ग। उसके बाद है who defined association as a group of common. अच्छा, इस, इसको देखने के बाद ही आप याद करोगे सी, सी, सी और सी और लास्ट में सी, पांच सी आगे बराबर के बराबर। तो याद रखना G D H Cole, C O L E Cole, ये है इसका सही आंसर। ये है आफाक सर की ट्रिक्स का power. According to whom man followed three paths. बताइए किसने बोला तीन पाथ हासिल मैन ने देखे? आ, ये है मैकेवर एंड पेज ने। इसने क्या बोला? अलोन, इंडिपेंडेंटली, कॉन्फ्लिक्ट और कॉपरेशन, ठीक है। इसने क्या बोला? इंडिपेंडेंट रहना, कॉन्फ्लिक्ट रहना और कॉपरेशन। हाँ, ये तो लिखा है तीन पाथ्स जो है वो क्या है? Acting independently, through conflict and through cooperation. Cooperation है सही आंसर इसका। उसके बाद हु क्लासिफाइड ASSOCIATION इनटू, किसने बोला स्पेशलाइज्ड और नॉन स्पेशलाइज्ड? वो किसने बोला? मैकेवर एंड पेज ने बोला। भाई वेबर ने नहीं बोला। वेबर ने पता क्या बोला? वेबर ने बोला फेडरेशन बेस्ड और कम्युनिटी बेस्ड, फेडरेशन बेस्ड और कम्युनिटी बेस्ड वेबर ने बोला, ठीक है, ओके।
तो देखिए यहाँ पे who class Weber classified association into community based and, हाँ ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अच्छा एक बात जो मैं चाहता हूँ यहाँ पे बयान करना, वो मैं, वो मैं यहीं पे बता दूँगा, वही यहीं पे बताऊँगा, क्योंकि मुझे टोनीज और जिन्सबर्ग पे नजर पड़ी। अब सुनो, टोनीज से एक बात बताऊँ मैं आपको, याद रखना, इसको भूलना नहीं। फर्डिनेंड टोनीज ने भी ASSOCIATION के बेसिस पे डेफिनेशन दी, लेकिन इसने ASSOCIATION और कम्युनिटी को डिवाइड करके डेफिनेशन दी। ये फर्डिनेंड टोनीज ने क्या बोला? फर्डिनेंड टोनीज ने बोला ASSOCIATION क्या है? आर्टिफिशियल है, आर्टिफिशियल है। क्या है? आर्टिफिशियल है। ASSOCIATION क्या है? डेलिबरेट है, खुद ही बनाया जाता है। ASSOCIATION मैकेनिकल है, इसका स्क्रीनशॉट उठा लो। आर्टिफिशियल है, डेलिबरेट है, मैकेनिकल है। फर्डिनेंड टोनीज ने बोला जैसे कम्युनिटी जो है ना वो स्पॉन्टेनियस है, वो नेचुरल है, वो ऑर्गेनिक है। इसी तरह मैकाइवर ने भी कुछ बोला, मैकाइवर ने भी एक और बात बोली ASSOCIATION और कम्युनिटी को डिवाइड करते हुए, डिफरेंस करते हुए। मैकाइवर ने बोला जो ASSOCIATION है ना वो पार्शियल है, पार्शियल है क्योंकि उसके स्पेसिफिक इंटरेस्ट्स है, लेकिन कम्युनिटी जो है ना वो इंटीग्रल है, इंटीग्रल क्योंकि उसके जनरल इंटरेस्ट है, whole set of interest integral, उसके पूरे के पूरे इंटरेस्ट है, जनरल इंटरेस्ट्स, जनरल इंटरेस्ट्स। इसका स्क्रीनशॉट उठा लो एक बार। फर्डिनेंड टोनीज ने क्या बोला? ASSOCIATION आर्टिफिशियल है, डेलिबरेट है, मैकेनिकल है। और कम्युनिटी क्या है? कम्युनिटी जो है वो स्पॉन्टेनियस है, नेचुरल है, ऑर्गेनिक है। मैकाइवर ने क्या बोला? ASSOCIATION पार्शियल है, क्यों, क्यों, क्यों ये पार्शियल है? क्योंकि इसमें स्पेशलाइज, स्पेसिफाइड इंटरेस्ट है ना, है ना, कुछ ही इंटरेस्ट है, स्पेसिफिक इंटरेस्ट है, सॉरी। और कम्युनिटी क्या है? इंटीग्रल है, क्यों? उसमें जनरल इंटरेस्ट है। स्क्रीनशॉट उठा लो, आपके काम की चीज है, ठीक है। ओके, तो मैंने ये करा दिया। अब ये who class Weber classified ASSOCIATION into, ये क्लासिफिकेशन किसने दी? स्पेशलाइज्ड और वो मैकाइवर और पेज ने। वेबर ने क्या दिया? ये वाली classification, Weber classified ASSOCIATION into, बताइए, बताइए किस किस में क्लासिफाई किया वेबर ने? याद रखो फेडरेशन और कम्युनिटी बेस्ड, फेडरेशन बेस्ड, ओ यहाँ पे तो लिखा है sorry, into community based and federation based, ठीक है। ओके भाई, बायोलॉजिकल बेस्ड तो ऐसा कुछ भी नहीं है, बायोलॉजिकल वो तो on the base of function, on the base of function biological ASSOCIATION है जैसे family, on the base of function philanthropic ASSOCIATION है जैसे चैरिटेबल पर्पस के लिए कोई भी ASSOCIATION, रिक्रिएशनल ASSOCIATION है एंजॉयमेंट वाली ASSOCIATION जैसे म्यूजिक व्यूजिक डांस वांस club. Okay, which of the following is an example of ASSOCIATION with a professional focus? बताइए प्रोफेशनल एग्जांपल मैंने ASSOCIATION की दी प्रोफेशनल, मैंने डॉक्टर्स की ASSOCIATION बोली, लॉयर्स की ASSOCIATION बोली, टीचर्स की ASSOCIATION बोली, तो लॉयर की ASSOCIATION वो एक प्रोफेशनल ASSOCIATION की ही तो एग्जाम्पल है, जब मैंने आपको ऊपर एग्जाम्पल्स पढ़ाया। Which of the following religious ASSOCIATION की एग्जांपल मुझे बताओ। अरे रिलीजन जो है मैंने आपको बोला आर्य समाज, आर्य समाज ये जो है ये तो लेबरर की है, ये तो लेबरर ASSOCIATION है, ये तो रोटरी, ये तो इंटरनेशनल की ASSOCIATION की एग्जांपल है, ये लेबर ASSOCIATION की एग्जांपल है। इंडियन नेशनल ASSOCIATION ये तो पॉलिटिकल ASSOCIATION की एग्जांपल है, पॉलिटिकल ASSOCIATION की एग्जांपल है। तो हमारा रिलीजियस वाला आर्य समाज ही आएगा।
उसके बाद recently ministry of home affairs ने डिक्लेयर किया कौन सी ASSOCIATION को अनलॉफुल ASSOCIATION, बताइए जे एंड के मुस्लिम लीग को। ये क्या मैंने लिखा है, ये क्वेश्चन आया था क्या? नहीं, ये नहीं, यहाँ पे गलत हो गया, लेकिन कोई मसला नहीं। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, चाहे कोई भी आंसर हो, क्वेश्चन हो। जे एंड के का अनलॉफुल ASSOCIATION कौन सी है? वो, वो है J and K Muslim League. Under which act अगर आए, अंडर यूएपीए एक्ट 1967। यूएपीए की फुल फॉर्म क्या है? Unlawful activities and prevention act 1967। और जे एंड के की ये वाली ASSOCIATION जो दो है, ये देख लेना, आपके लिए थोड़ा होमवर्क है, एक दो लाइंस में देख लो, ज़्यादा मत देख लो, नहीं है उतना important. Family, church, trade union, music club are all examples of instances of ASSOCIATION. याद रखना, trade union, music club, family. अच्छा एक बात कहूं, मैकाइवर ने बोला, मैकाइवर ने बोला कि फैमिली और स्टेट ये बॉर्डर लाइन पे है। मैकाइवर ने, अगर ये सवाल आए किसने बोला ये बॉर्डर लाइन पे है, मैकाइवर ने, किसके बॉर्डर लाइन पे? फैमिली और स्टेट कुछ लोग कम्युनिटी के अंदर डालते हैं, कुछ लोग, अ, ASSOCIATION के अंदर डालते हैं। और मैकाइवर ने बोला कि ये इतने बॉर्डर लाइन पे है कम्युनिटी और ASSOCIATION के कि कभी-कभी लगता है फैमिली कम्युनिटी है, कभी-कभी लगता है, अ, फैमिली ASSOCIATION है, कभी-कभी लगता है स्टेट कम्युनिटी है, कभी-कभी लगता है स्टेट ASSOCIATION है। मैकाइवर ने बोला ये कम्युनिटी और ASSOCIATION की डेफिनेशन की बॉर्डर लाइन पे है ये फैमिली और स्टेट, ठीक है। लेकिन चलो याद रखना, फैमिली चर्च भी एक ASSOCIATION है, चर्च भी, ट्रेड यूनियन भी, music club. Which among the following is an ASSOCIATION? इनमें से कौन है ASSOCIATION? आपको याद रखना है क्रिकेट भी, ये भी, ये भी, ऑल ऑफ दीज इसका सही जवाब है, ठीक है। इतना क्लियर है तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। बताना कैसा लगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम सोसाइटी, ASSOCIATION और कम्युनिटी में डिफरेंसेस निकालेंगे। इस वीडियो में इतना ही, बाय।